लोग, तीन चाप्टर हम लोगों के खतम हो गए हैं, तीन चाप्टर जस्ट लाइक इमाजन एक दिन में हमने तीन चाप्टर ऐसे एकदम उड़ा दिये, आज बचे हुए तीन चाप्टर भी हम उड़ा देंगे, छिक्या है? तो, it is going to be fun, राइट, एक साथ में उड़ाना, और आज ही हम लोगों के अल्मोस्ट छे चाप्टर खतम, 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 चीक है? एक बार सेशन को यार फटा फट से लाइक कर दो, स्टार्ट करते हैं हम लोग, आज तीन चाप्टर हम खतम कर रहे होंगे, इस से पहले जो लोग पहली बार इस सेशन को देख रहे हैं, मैं उनको बताना चाहूंगी, इस से पहले हम लोग आल्रेडी तीन चाप्टर कल के सेशन के अंदर कर चुके हैं, ये एक फिजियालोजी का सेकेंड पार्ट है, तो ये अपने पास यहां पर हो गया, ठीक है, ओके, अल्राइट, नव वाट, तो सबसे पहले हम लोको मोशन चाप्टर करेंगे, अपनी सारी बोन्स इन भईया से समझ रहे होंगे, इन भईया से पूछ रहे होंगे कि कैसे सिस्टम होता है, क्या होता है, कैसे अपने पास ह जो लोग पहली बार हैं उसको मैं थोड़ा सा बोलना चाहूंगी आपको किस तरीके से subject को approach करना है क्या-क्या मेरे पास करना है prerequisites क्या-क्या होते हैं मेरे पास पढ़ने के लिए number one सब के पास क्या होना चाहिए जोश होना चाहिए number two सब के पास फटा फट तुम खुदी बता दो सब के पास क्या होनी चाहिए rough notebook होनी चाहिए number two क्या होनी चाहिए rough notebook होनी चाहिए उसके बाद number three क्या होनी चाहिए side में N.C.E.R.T होनी चाहिए सभी लोग क्या करेंगे अपना एक pen ले लेंगे रफ नोट बुक में बस ऐसे ही छोड़ा बहुत कीड़े मारते रहेंगे बीच बीच में नींद ना आ जाए सुलाती बहुत हुम है नहीं सिलाती रहे बहुत अच्छे जोग मारती हूं अच्छा बढ़ाती हूं है ठीक है और उसके बाद दूसरा हम क्या कर रहे होंगे अपन के यह मैं पढ़ाती हूं that's all लेकिन NCRT का हर वर्ड में पढ़ा दूंगे इस बात की गैरंटी तुमारी मैं देती हूं ठीक है स्टार्ट करते हैं पांच बज के तीन मिनिट के आसपास हुई है फटा-फट कोशिश करते हैं मैक्स छे बज के 10 मिनट तक लोको मोशन चाप् हूं किसी ने टेलिग्राम जॉइन नहीं करा वहाँ पे जाके कर लेना लेकिन मैं फिर वही कह रही हूं किसी बच्चे का सलेबस अगर नहीं हुआ है तो आपको करने की ज़रुरत नहीं है सारे के सारे चाप्टर्स की इंडिविजुल डीपी मैंने एक यहां पर इस तरीके से human physiology की पूरी unit का एक test डाला है 90 question का कल की छुटी आप लोगों की रहेगी आप पूरी human physio यह तीनों चाप्टर आज करना कल सारी human physio को revise करना revise करने के बाद वो 90 question का test देना 6 chapters तुम लोगों के डन हो चुके है इस तरीके से आपको चीजों को approach करना है और यह आपका पूरा का पूरा system जो है वो रहने वाला है चीक है all right so let us start with the locomotion क्या होता है locomotion उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं हां जी फटा फट मेरे को यह बता दो जोश है कि नहीं है यार जोश पूरा होना चाहिए जोश में अगर मेरे को कमी लगी तो फिर देखो यार मेरे को अच होग दो बस we are trying our level best इतना तो आप करी सकते हो चीक है चालो बटा okay okay all right all right start करते हैं locomotion हमारे पास दो टर्म्स होती हैं जो मैंने बहुत अपनी day-to-day life के अंदर सुनी है एक मेरे पास होता है movement और एक मेरे पास यहां पर होता है locomotion चीक है what is this movement and what is this locomotion अब सुनना मेरी बात यह यहां पर मैंने क्या किया मैं अपना यहां पर हाथ को क्या कर रही हूं टिक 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 ऐसे कर रही हूं क्या मैं move कर रही हूं क्या तुम कहोगे yes ma'am you are moving your hands but क्या इस हाथ को move करने की वज़े से मेरी इधर से इधर position में कोई changes आ रहे हैं नहीं आ रहे तो confused होना ही नहीं movement का मतलब होता है जब भी मैं अपना कुछ भी body को move कर रही हूं that is movement और वो movement अब मैं तुमको कहूँ चलो मैं तुमको थोड़ी ramp walk दिखाती हूँ ऐसे तो अब भी मैंने क्या किया अब भी मैंने move किया पर इस movement की वज़े से मेरी क्या हो गई position change हो गई तो position अगर change हुई उसे हम क्या कहते हैं लोको मोशन कहते हैं यह चुन्नो सा difference अपने पास यहां पे है तो movement and locomotion तो जिसकी वज़े से अपनी position में change आ जाए place या location में change आ जाए उसे क्या कहते हैं लोको मोशन कहते हैं ठीक है तो अपने पास ऐसा नहीं है कि locomotory structures डिफरेंट हैं वही पैरों से मैं movement भी कर सकती हूँ पैरों से locomotion भी कर सकती हूँ तो walking, running, climbing, flying, swimming यह सब क्या होते ह जैं locomotory structures, locomotion होता है ठीक है ओके उसके अलावा movement क्या क्या होता है जैसे आपने अपने एक amoeba के बारे में यार हम बचपन से सुनते आते हैं ऐसा होता है अपना amoeba उसके अंदर वो ऐसे ऐसे उसका प्रोटो प्लाजम ऐसे ऐसे चलता रहता है उस प्रोटो प्लाजम की streaming की वज़से amoeba के अंदर क्या होती है movement होती है बहुत सुना है हमने amoeba के बारे में सुना है की नहीं सुना है सुना है उसके बाद दो टर्म्स आपने सुनी होंगी एक सुना होगा सीलिया और एक सुना होगा फ्लेजिला अब दोनों में difference क्या है फ्लेजिला यानि ऐसे याद अंदर में और को फ्लेग ये होता है ऐसे सर पर एक या दो इस तरीके से वह भी है और दूसरा क्या होता है मैरे पास सीलिया सिल ओर पूरी की पूरी बॉड़ी पे ऐसे सीलिया होते हैं छिक है तो आपने एनिमल किंग्डम में तेंटेकल्स के बारे में भी सुना से पूरी स सीलिया, फ्लेजिला, टेंटेकल्स, ये सब चीज़ें प्रेजन्ट होती हैं, अलग-अलग और्गानिजम्स में ये भी मुव्मेंट करने में हिल्प करती हैं, हमारी बॉड़ी में लिम्स, जौ, आईलिड, टंग, ये सब क्या कर रहा है, मुव्मेंट कर रहा है, तो अपने ह अर जगे पर जो हैं, अलग-अलग चीज़ें अपने पास होती हैं, जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा एक्जैम्पल दे देती हूं, नंबर वन मेरे पास यहां पर क्या आता है, पैरा मिश्यम्स आता है, आपने बहुत पर पैरा मिश्यम्स का स्ट्रॉक्चर देखा होगा, क लेजिला है या फिर सीलिया, सीलिया मेरे पास है, तो यह पैरा मिश्यम्स के अंदर क्या हो गया, सीलिया हो गया, क्या यह हमारे पास इसकी लोको मोशन में हेल्प करता है, हाँ इसकी लोको मोशन में हेल्प करता है, यानि पोजिशन चेंज करने में, प्लेस चेंज करने मे हेल्प करता है साथ में मान लो इधर कोई फूड पढ़ा हो है ना उसको इसे खाना है तो उसमें भी साइटो फैरिंग्स के थूरू अपने पास क्या था फैरिंग्स था इनके पास क्या होता है साइटो फैरिंग्स होता है तो साइटो फैरिंग्स के थूरू यही सीलिया फू प्रेजंट होते हैं वो टेंटेकल कोई तंटे करके दिखा रहा है माच के दिखा रहा है अपने पास यहां पे बिना बात तो उस प्रे को क्या प्रेजंट करने में भी हेल्प करेंगे और साथ में अगर लोको मोशन होगा तो लोको मोशन में भी हेल्प करेंगे किसके अंदर hydra में tentacles अपने पास क्या होते हैं हमारे पास present होते हैं बिटा जी limbs, हाथ और पैर जिससे हम body का posture change करते हैं और locomotion भी करते हैं तो एक बात मिर को बता दो क्या सारी locomotion movement है लेकिन क्या सारी movement locomotion है क्या सभी movement की वज़े से position में change आता है नहीं आता है so NCRT एक बड़ी प्यारी सी line लिखती है all locomotions are movement but all movements are not locomotion तो क्या कहा बिटा जी फटा फट से एक बार revise कर लेते हैं यहां से chapter हमारा शुरू हुआ जो movement अपने पास यहां पर है वो एक बहुत significant feature होता है amoeba में unicellular amoeba में streaming of protoplasm किसी में cilia, flagella, tentacles अलग-अलग उसमें हमारे पास हमारे limbs है jaw है, eyelids है अपने पास हमारी tongue है यह सब चीज़ें क्या करती है movement करने में help करती है वो movement जिसकी वज़े से place या location location change हो गई तो उसे लोग को motion कहते हैं ठीक है जी और उसके लिए क्या कोई different structures होते हैं नहीं different structure नहीं होते walking को, running को, climbing को इन सब की वज़े से location change हो गई जैसे की example दे रहा है कि देखो locomotory structure और movement करने वाले structure सेम है जैसे cilia locomotion में भी help करते हैं और food को cytopharing से खाने में भी help करते हैं hydra में tentacles capture prey को capture करने में भी help करते हैं और locomotion में भी help करते हैं human में limbs posture भी change करने में help करते हैं locomotion में भी करते हैं so all locomotions are movements but all movements are not locomotion इतनी सिंपल सी बात तो हमारे पास अच्छा अब आपने पूछा ऐसा क्या हुआ कि इनके पास सीलिया है इन भाई साब के पास ऐसा क्या हुआ हमारे पास लिम्ज हैं वो किसके उपर डिपेंड करेगा और ये सेम चीज़ें जैसे हमने रेस्पाइरेटरी सिस्टम पढ़ा रेस्पाइरेटरी सिस्टम में हमने क्या कहा कि हम कैसे घर में रहते हैं हम पानी में रहते हैं हमारा हैबिटाट क्या है उसके उपर डिपेंड करेगा कि कैसा method of respiration हमारा होगा Similarly, हमारा कैसा habitat वहाँ पर होने वाला है, हम किस situation में हैं, उन पर depend करेगा कि अपने पास locomotion का क्या तरीका होने वाला है कोई food की सर्च में है, कोई mate की सर्च में है, कोई breeding grounds की, कोई favorable climatic conditions की और कोई enemies से, predators से escape करने के लिए जगह डूण रहा है, तो ये बिल्कुल common सी चीज़े हैं, कि सब की अपने अपने हिसाब से यहाँ पर चीज़े होती है हमारी NCRT, तीन में तरीके की अपने पास movements जो है, वो बताती है Amoeboid movement, ciliary movement and muscular movement ये तीन movements अपने पास बताती है Amoeboid, ciliary and muscular movements ठीक है, क्या-क्या होगा इसके अंदर अब Amoeba, Amoeba कहते ही, मिरको ऐसे क्या याद आता है मिरको याद आता है, pseudopodia क्या याद आता है, pseudopodia जो ऐसे बनता है, और ऐसे protoplasm का streaming होता है उनके अंदर हमको देखने को मिलता है कौन Amoeboid movement किसमें Amoeba के अंदर ठीक है जी हमारी body में कहां पे देखता है क्या आपने blood circulation chapter के अंदर macrophages के बारे में सुना है क्या आपने leukocytes, WBC के बारे में सुना है blood में वह भी Amoeboid movement ही शो करते हैं ऐसे ऐसे करके जाते हैं कोई organism यह रखा है कोई organism आएगा उसको ऐसे गोप्चा मार जाएंगे ऐसे पकड़ लेंगे अपने पास ऐसे पकड़ लेंगे तो macrophages, leukocytes जो blood में हैं वह भी शो करते हैं, इसी तरीके का bersin के जाते हैं थल्थल से बार्ट अपने पास यहां पर हो गया को कि जो यह थल्थल से पास यहां पर हो क्या ये चुंटा सा बिल्कुल थल्थल सा पार्ट हमारे पास fight करने को ready हो जाएगा तुम खुच सोचो ये जो बिल्कुल ऐसा थल्थल सा पार्ट हमारे पास है ये थल्थल सा पार्ट ready हो जाएगा fight करने के लिए थोड़ा तो strong बनाओ तो थोड़ी इसको भी bones bones असी थोड़ अपने पास दो तो यहाँ पर कुछ साइटो स्कालिटल यह क्या है हमारे पास साइटो प्लाजम है क्या है मेरे पास यहाँ पर साइटो प्लाजम है तो यहाँ क्या होते हैं कुछ साइटो स्कालिटल एलिमेंट्स भी होते हैं जैसे कि micro filaments वो भी इसमें involved होते हैं, वो भी क्या होते हैं, involved अपने पास यहाँ पर होते हैं, समझ आ गई, amoeboid movement सबको done, amoeboid movement सबको done, तो सबसे पहले मेरे पास amoeboid movement में macrophages, leukocides, जैसे amoeba के अंदर वही protoplasm की streaming में, pseudopodia मेरे पास यहाँ पर होता है, cytoskeletal elements यहाँ पर present होते हैं, चीक है, उसके बाद अपने पास क्या आता है, अब बात कर लेते हैं, ciliary movement के बारे में, तो ciliary मतलब अभी तुमको बताया, cilia, ऐसे जाडू जैसा structure, अब जाडू कहां लगानी होती होगी, तुम एक बार खुद सोच के देखो, मैंने जो यह ऐसा structure बनाया, अपना trachea हमने कल पढ़ा था, हमने कल trachea पढ़ा था, पढ़ा था की नहीं पढ़ा था, तो trachea के अंदर, अब बहुत सारी क्या जाती होगी, गंदगी भी जाती होगी, गंदी वो भी जाती होगी, तो हमारी साथ में जाडू भी हमको मारनी पड़ेगी तो इनके अंदर cilia present होता है जो ऐसे tubular organs होते हैं ना उनके अंदर ciliated epithelium present होती है इसी तरीके से जैसे आपने female reproductive system पढ़ा होगा आपने इस तरीके से अपना uterus अरे भाई मेरी थोड़ी drawing कुछ जाद ही अच्छी है तो वो manage कर ले ना आपने ऐसे uterus पढ़ा होगा आपका जो ova है female का वो भी इधर आता है उसको धकाने के लिए कोई चाहिए की नहीं चाहिए साफ सफाई करने के लिए तो इधर सीलिया होंगे तो वो सीलिया उसको धका देंगे तो जितने भी हमारे पास पूलो ऐसा tubular organs होते है न उनके अंदर क्या होगा सीलियेटिड इपी थीलियम अपने पास प्रेजेंट होगा ठीक है अच्छा उसके बाद फाइनली हमारे पास आता है muscular अम मसल तो हमारे पास यहां पर होती ही है हमारे limbs में jaw में टंग में और हमारी मसल की क्या property है contract करने की देखो contract कर रही है relax कर रही है contract कर रही है contraction की property इसके पास यहां पर होती है बहुत सारे multicellular organisms में तो हमारा अंदर क्या है skeletal system अंदर मेरी bones हैं बाहर मेरी क्या है muscles हैं इधर दिमाग है तो मेरे मेरे skeletal system में मेरी muscles में इन तीनों में एक perfect coordination चाहिए होता है तभी हम क्या कर पाते हैं कोई movement कर पाते हैं तो तीन चीज़ें मेरे पास हो गई बटा जी फटा फट से एक बार इसको याद कर लेते हैं मैंने क्या बूला मुटा मोटी तीन तरीके से movements हो सकती है अमीबॉइड टाइप से ciliary type से muscles की help से अमीबा का मतलब अमीबा की इतर है कहां कहां पर macrophages leucocytes ciliary का मतलब क्या हो गया cilia जाडू जाडू कहां कहां लगाई दो जगह लगाई ट्राकिया के अंदर लगाई और दूसरा मेने कहां पर लगाई female reproductive system के अंदर लगाई तीसरा अपने पास क्या हो गया muscular muscular बोले तो muscle muscle कहते ही उसका coordination किसके साथ है अंदर की skeletal system bones के साथ अपने पास present है ये तीन चीज़े मेरे पास हो गई तीन तरीके से movements जो है वो होती है उसके अलावा कही कही पर एक फ्लेजिला भी होता है जैसा कि मैंने आपको क्या बोला मैंने आपको बोला cilia कुछ इस तरीके से present होते है लेकिन फ्लेजिला ऐसे एक flag की तरह present होता है अब मालो मुझे movement करनी है मुझे मालो swimming करनी है तो swimming में तेर तेर के जाने के लिए ऐसे मेरे cilia तो help करेंगे नी मेरा फ्लेजिला ही help करेंगा ठीक है तो ये अपने पास यहां पर क्या होती है cell membrane से दो तरीके की outgrowth निकलती है कैसी एक तो निकल सकती है ऐसे cilia और दूसरी क्या निकल सकती है मेरे पास दूसरी मेरे पास निकल सकती है फ्लेजिला फ्लेजिला क्या करती है जैसे spermatozoa भी हमारे पास यहां पर हो गया उनकी अंदर उनकी swimming में help अपने पास यहां पर करेगी युगलिना जैसे protozoa की locomotion में sponges में water current जो होता है कैनाल सिस्टम में उन सब के अंदर अपना फ्लेजिला जो है वो अपने पास role play कर रहा होता है मैं पूरी biology जहां पर भी पढ़ा रही होंगी आपको चीजों को इसी हिसाब से relate करके याद रखना है कि क्या फ्लेजिला होगा और क्या मेरे पास यहां पर सीलिया होगा I hope यहां तक सारी की सारी चीज़ें जो है वो समझ में आ गई होंगी इस chapter का गंदा वाला topic खतम अब शुरू होता है अपना part which is the main important part जहां से muscle के बारे में पहले हम पढ़ेंगे और उसके बाद किसके बारे में पढ़ेंगे फिर हमारी bones के बारे में हम पढ़ेंगे चीक है यह इसका गंदा वाला part था रटा फिकेशन वाला जग कोई relate नहीं कर सकता इंसान पता नहीं क्यूं दे रखा है पर जो भी है अपने पास यहां पे यही था चीक है चलो अब बात करते हैं किसके बारे में मसल के बारे में मसल जैसा कि आपको साफ साफ नजर आ रहा है उपर स्किन अंदर बॉन्स तो बीच में मसल है तो उससे याद रखो मसल क्या होती है मीजोडर्मली औरीजन की होती है याद करने का तरीका बता रहे हो एक स्पेशलाइजड टिशू है मीजोडर्मल औरीजन का अब मेरी ऐसे देखो तो हर जगे पे बॉड़ी में मसल ही मसल है तो हमारी बॉड़ी का 42-50% वेट अकेली मसल ही बना रही है तो 50 किलो के हो ना आधी तो तुमारी मसल हो गई तो 40-50% वेट कौन बना रही है मसल बना रही है अच्छा मसल के पास ना एक बड़ी ही प्यारी सी प्रॉपर्टी होती है क्या क्या प्रॉपर्टी होती है नंबर वन मैंने जैसे ही अब कोई जिम जाता है मैंने जिम जाने वाले को का दिखाना तेरी मसल उसकी मसल मिंटों में एकसाइट हो जाती है तो उसकी मसल में दिखाता हूं ना दिखाता हूं वो मिंटों में ऐसे पोस्ट करने लग जाता है मिंटों में ऐसे पोस्ट करने ऐसे करेगा यानि contract करेगा अपनी मसल को क्या करेगा contract तो क्या है contractability क्या present है उसके पास excitability contractability फिर मैंने का ठीगा बस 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 फिर सीधा कर लेगा यानि extend भी कर लेगा extensibility and एक बर ऐसे कर रहा है एक बर ऐसे कर रहा है एक बर ऐसे कर रहा है फिर भी उसकी muscle नहीं टूटरी इसका मतलब elastic है तो elasticity तो हमारी muscles के पास ये चारो property होती है excitability, contractability, extensibility, elasticity तो muscle क्या है mesodermally region अपने पास है 40-50% body का weight contribute कर रही है और चारो power उसके पास है excitability, contractability, extensibility, elasticity अपने पास यहां पर हो गया और कौन सी muscle कहां कहां पर present है, क्या उनका किस तरीके से appearance है, उन कुछ criteria's के basis पे हमने तीन तरीके की muscles जो है वो यहां पर बाटी है जिनके बारे में हम बात कर लेती है नमबर वन हमारे पास यहां पर क्या आता है, एक अपने पास यहां पर आता है बिटाजी, skeletal muscles, क्या आती है, skeletal muscles मेरे पास आती है दूसरी क्या आती है, visceral muscles, और तीसरी क्या आती है, cardiac muscles जब आप MBBS के अंदर आएंगे, तो आप कभी भी ऐसे नहीं कहेंगे कि मैं organs पढ़ रही हूँ, organs नहीं कहेंगे, आप उनके लिए एक word यूज़ कर रहे होंगे, जिनने हम कहते हैं viscera जिने हम क्या कहते हैं, viscera अपने पास यहां पर कहती है, अगर मालो मैंने कहा ना कि stomach मेरे को बता, तो stomach को हर organ को viscera के नाम से जाना जाता है तो अब वो muscles जो viscera से associated हैं, उन्हें visceral muscles कहेंगे, वो muscles जो हमारे heart से जुड़ी हैं, उन्हें cardiac muscles कहेंगे, और वो muscles जो हमारे skeletal system से जुड़ी हैं, उन्हें skeletal muscles कहेंगे simple simple सी बात हो गई, तो skeletal muscles जो skeletal component से जुड़ी हैं, visceral muscles जो हमारे hollow visceral organs से जुड़ी हुई हैं, जैसे कि हमारी elementary कैनाल, हमारा reproductive tract, उन्हें से जुड़ी हैं, दो जार visceral muscles और जो हमारे heart से जुड़ी हैं, heart की जो muscles मेरे पास हो गई, दो जार्दा cardiac muscles क्या हो गई, cardiac muscles, अब आप पिर को खुद से बता सकते हो, मैंने आपको कहा, बिटा, हाथ fold करो, तुमने कर लिया, मैंने कहा, बिटा, हाथ सीधा करो, तुमने कर लिया, यानि जो तुम्हारा skeletal system से जुड़ी हुई muscles होंगी, वो क्या होंगी, voluntary अपने पास यहां पर होंगी लेकिन मैंने तुम्हें कहा, चलो अपने reproductive system को चलवाना शुरू करो, क्या तुम उसको control कर पा रहे हो, नहीं कर पा रहे, तो ये कैसी muscle होती है, involuntary होती है, चलो दिल को धड़कवाना शुरू करो देदी, हमारा तो सारा दिनी धड़कता रहता है, वो भी क्या है, इसका मतल अब involuntary अपने पास यहां पर है, तो ये voluntary, involuntary and involuntary muscles अपने पास यहां पर हो गई, ये किसमें help कर रही होंगी, अरे skeletal system से जुड़ी है, तो locomotion में help करेंगी, body के posture को change करने में help करेंगी, CDC बात मेरे पास है, ये विसरा से जुड़ी हुई है, तो food वगेरा को इधर उधर जाने में, elementary canal से जुड़ी है ना, हमारी track किया, अपना isophagus, then हमारा stomach, then हमारी small intestine, इसी को तो elementary canal कहते हैं, तो elementary canal से अगर जुड़ी है, तो food के transportation में help कर रही होंगी, अगर genital tract से जुड़ी हुई है, तो gametes को transport करने में help कर रही होंगी, simple सी बात है, अगर दिल में हैं, तो दि प्रकवाने में help कर रही होंगी, इतनी चोटी सी बात अपने पास हो गई, last but not the least, इनका appearance कैसा होता है, तो हमारे पास, अब आप खुद मेर को बता दीजिए, अपने पास क्या होगा, एक होता है striated appearance, एक होता है non striated appearance, अगर एक मसल हो गई ऐसी, बिलकुल smooth smooth सी अपने पास, चीक है, इसमें किसी तरीके से कोई हमारा काचा पीचा नहीं कर रखा हमने, बिलकुल प्यारी प्यारी सी ऐसी smooth smooth सी मसल्स हैं, जबकि दूसरा आपने पास है, ऐसे काचे पीचे वाली, तो दो तरीके की मसल्स होती है, striated and non striated, अब मेर को ऐसे लगता है, खुदी मतला मुझ मेरे पास है, है ना, rough and tough muscles हमारी है, जबकि जितना भी हमारा विसरा लगता है, वो विसरा मेरे को लगता है, कि वो soft soft सा अपना पेट है, तुमने अपना पेट देखा है कभी अंदर, काट के देखो, निकाल के देखो एक बार, आपको दिखेगा, आपका पेट भी ऐसा चिक आज ही क्या बता हूँ, आपको आज ही हमारे दिल में लगा है, तो उसमें भी कैसा होता है, striated appearance, वहाँ पर हमको देखने को मिलता है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मेरे पास हो गई, कि skeletal muscle, जो skeletal component से जुड़ी है, हमारे पास visceral, जो visceral organ, elementary canal, reproductive system से जुड़ी है, काडियक जो heart से अपने पास जुड़ी है, ये striated होंगी, ये अपने पास non-striated, smooth, smooth सी होंगी, और ये भी branching pattern को resemble एक तरीके से कर रही होंगी, ये भी striated मेरे पास होंगी, ये voluntary muscles में help, अपनी voluntary muscles हैं, हम control कर सकते हैं, ये दोनों involuntary हैं, ये heart को धड़काने में help करेंगी, ये अगर digestive system में हैं, तो food को transport कराने में, genital tract में हैं, तो gametes को transport कराने में, और ये हमारे पास हमारे skeletal system से जुड़ी हुई हैं, तो अपने posture को change करने में, locomotory structures वगरा, उन चीजों को change करने में help करेंगी, I hope यहां तक सारी की सारी चीज़ें जो हैं, वो समझ में आ गई, अब हम इस chapter में skeletal muscles को ही detail में पढ़ेंगे, और उसके बाद फिर हम अपने skeletal system को अपने पास यहां पर पढ़ेंगे, ठीक है, चलो, तो सबसे पहले हम start करते हैं किसके साथ, अपनी skeletal muscles के साथ, all right जी, तो skeletal muscle, हमारी जो muscle है न, वो ऐसे bundles की form में present हैं, किसकी form में? ऐसे bundles की form में present हैं, जिने हम क्या कहते हैं, muscle bundles कहते हैं, अब आपकी जितनी भी muscle है न, यह ऐसे bundle में ऐसे हैं, ओके, अब bundle, bundle एक दूसरे के साथ, फसे हुए होते हैं, किसकी help से, फैस्किया, फैसिया की help से, यह जो bundle हैं, आप इस तरीके से imagine कीजिए, बटा जी, कि जैसे मेरे पास, this is hammer, जो हम experiment, like, check करते हैं, this is, यह medical students का, doctors का hammer होता है, भी check reflexes, इसकी help से, अब नहीं यहाँ पर ऐसे tuck करके, फिर bicep jerk, tricep jerk, वो सब check करते हैं, तो अब ठीक है वो छोड़ो, तो देखो यह मालो hammer है, ठीक है, अच्छा, उसके बाद hammer है नी, एक muscle है, एक muscle है, यह क्या है, यह दूसरी muscle है, तो यह एक muscle का bundle, यह दूसरी muscle का bundle, यह दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे फसे हुए हैं, किसकी help से, फैशिया की help से, फैस्किया की help से फसे हुई है, तो क्या मैं muscle bundle को muscle fascicles भी बोल दूँ, muscle fascicles भी कह दूँ, बस कतम बाद, तो skeletal muscle में muscle fascicles या muscle bundles होते हैं, जो एक दूसरे के साथ, एक common collagenous connective tissue से connected होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, फैस्किया कहते हैं, यह structure आपको ढंक से, समझ में आना चाहिए, एक एक चीज बिलकुल ध्यान से सुनती जानी चाहिए, तुमने का चलो very good, well and good, हमको समझ में आ गया, हमारे यह सारे के सारे जितने भी muscle के bundles अपने पास हैं, यह हो गए हमारे, यह एक बंडल, दूसरा बंडल, दिसरा बंडल, इनके बीच में क्या present है, फैस्किया है, ओके, now please zoom in and हमको बताईए, इस एक भाया के अंदर क्या होता है, तो मैंने कहा, अब, अब क्या होगा, इसके अंदर present होंगे, ऐसे muscle के fibers, क्या present होंगे, muscle के fibers अपने पास यहां पर present ठीक है, इतनी छोटी सी बात समझ में आ गई, तो हमारे पास इसमें भी ऐसे muscle fibers हैं, इसमें भी muscle के fibers हैं, तो यह बहुत सारे fibers थे, fibers के ओपर एक covering सी अपने पास बनी हुई है, और ऐसे बंडल बनाके हमने रख रखे हैं, जिनके बीच में फैस्किया present है, उस बंडल को हम muscle physical के नाम से भी जानते हैं, आ गई इतनी छोटी सी बात समझ में, अरे हा ना बोलो, हां जी, इतनी सी बात समझ में आई सबको, ठीक है, तो इस तरीके से अपने पास क्या है, muscle के अंदर हमारे physicals present हैं, जिनके अंदर fibers अपने पास यहां पर present हैं, अब और detail बता दो, muscle fiber को भी detail में बता दो, चलो अब मैं क्या करके ले आई, मैं एक muscle fiber निकाल लाई, तुम खुद सोचो मैंने यह एक धागा यहां से निकाल लिया, अब मैं उसको आपको और detail में पढ़ाने वाली हूँ, कि वो धागा किस से बना होता है, कैसे अपने पास होता है, तो हमने वो muscle भी छोटे-छोटे fiber से मिलकर बनी है, तो आप इस fiber को एक तरीके से किस की तरह imagine कर लो, cell की तरह imagine कर लो, अब cell के उपर क्या होती है, plasma membrane, है ना, उसके अंदर क्या होता है, साइटो-प्लाज्म, अब आपने cell पढ़ा है ना बटा, cell के अंदर क्या present होता है, साइटो-प्लाज्म प्रेजन्ट होता है, उसके उपर क्या present होती है, plasma membrane प्रेजन्ट होती है, कुछ इसी तरीके से अपने पास यहाँ पर भी इसके उपर एक membrane प्रेजन्ट होती है, plasma membrane, ज हाइटोप्लाज्म जैसा ही प्रेजन्ट होता है जिसे हम क्या कहते हैं सारकोप्लाज्म कहते हैं क्या कहते हैं सारकोप्लाज्म कहते हैं अपने सेल के अंदर और क्या प्रेजन्ट था नूकलियस यहाँ पर भी बहुत सारे नूकलियस प्रेजन्ट होते हैं बहुत सारे नूकल अपने पास यहां पर present होते हैं तम लगेगा बार-बार conversion हो रही होंगी चीजों की सारी चीज़ें हो रही होंगी तो अच्छे खासे नूकलियस अपने पास यहां पर होने चाहिए चिक है उसके अलावा और क्या क्या होता था यहां पर जुड़ा था हमारे पास endoplasmic reticulum पढ़ा होगा तुमने तो इसके अंदर भी क्या present होता है इसके अंदर भी सारको plasmic reticulum present होता है just cell से imagine करते जाओ चीजों को याद करते जाओ अच्छा एक छोटी से बात मैं बस आपको बता दूँ इसका जो सारको plasmic reticulum अपने पास होता है यह calcium ions का storehouse होता है यह बात अभी आपको समझ में नहीं आएगी लेकिन जैसे जैसे मैं chapter में आगे बढ़ती जाओंगी तब साल के रिए बस इसको इतना ही अपने पास याद कर लेते हैं चीक है ओके ओके अब और डीटेल में जाते हैं क्या इन फाइबर के अंदर भी कोई फाइबर हैं हां यह तो मैंने इसका मोटा मोटी structure देख लिया अब इस फाइबर में भी और फाइबर हैं फिलामेंट इस तर बानते हैं तो सोचिए अपने पास कितना complex structure यहाँ पर बना हुआ है है ना कितना complex structure अपने पास बना हुआ है एक पर फिर से revise कर लेते हैं हम मैंने आपको क्या कहा एक skeletal muscle का structure कैसा होता है उसके बारे में पढ़ाना शुरू करा मैंने कहा हमारे पास यहाँ पर प्रेजंट है muscle के bundles, fascicles जो fascia की help से जुड़े हुए हैं फिर हमने इसको zoom किया, zoom करके देखा तो यह बहुत सारे fibers से बनी हुई थी उस fiber का structure एक cell जैसा है इसके पास भी सारको, अपने पास एक सारको लेमा है उसके पास भी सारको प्लाजम है इसके पास भी बहुत सारे nuclei हैं जिसे हम क्या कहते हैं संक्षम जहां पर बहुत सारे से nucleus होते हैं इसके पास भी एक endoplasmic reticulum उसकी जगे सारको प्लाजमिक reticulum प्रेजन्ट है जो calcium का storehouse होता है और आप उसके भी अगर अंदर जाएंगे उसके अंदर भी ऐसे myofibrils प्रेजन्ट होते हैं और अब इस चाप्टर में मेरे क स्ट्रक्चर को डीटेल में देखना है इनके स्ट्रक्चर को डीटेल में जानना है ठीक है तो उसके अंदर और क्यों होता है वो में नहीं बताऊंगी लेकिन यह myofibril का structure कैसा होता है उतना में ज़रूर बता दूँगे ठीक है चलो तो यह अपने पास यहां पे हो गया अच्छा अब सुनते जाना मेरी बात यह myofibril जो अपने पास है या myofilaments मेरे पास है यह किसे बने होते हैं और कैसे अपने पास बने होते हैं अच्छो अब सुनना हमारे पास इन myofibril का एक dark light dark light इस तरीके का appearance होता है तो जैसे यह dark फिर light फिर यह dark फिर यह light क्योंकि आपने ही कहा था कि जो skeletal muscles हैं वो skeletal muscles striated होती हैं स्मूद नहीं होती हैं तो अगर आपको एक striated appearance देना है तो striated appearance देने के लिए dark light dark light dark light आपको करना पड़ेगा तो exactly वही appearance हमारे myofibrils के अंदर देखने को मिलता है एक dark band एक light band dark band light band now the question is who is making this dark band and light band कौन बना रहा है ओक्ये अब कुछ लोग तो करते हैं acting कि हम बना देंगे हम कर देंगे आपका काम acting तो एक है acting कोई dark band नहीं बना पाया this is a protein दूसरा है myosin इसने सारी अपने schedule को सारे अपने गर मालो पेंटिंग करानी है उसको my अपना समझा और उसने उसको paint किया तो इस भाई ने ये दोनों क्या है proteins हैं इस भाई ने दिल पे लिया और धंग से paint किया this is the dark band this is the dark band ठीक है या फिर इसको myosin myosin से मोटा ये मोटा बैंड भी है okay actin is the light band और इनके लिए दो word भी use कर देते हैं isotropic and anisotropic isotropic कौन है actin है anisotropic कौन है myosin मेरे पास यहां पर है तो मैंने क्या कहा मैं actin और myosin के बारे में आपको बोल रही हूँ मोटा myosin तो thick band कौन सा है myosin है thin band कौन सा है actin है ये क्या है light अपने पास है ये क्या है dark है इसे क्या मैं isotropic band भी कह सकती हूँ हां कह सकती हूँ क्या मैं इसे anisotropic band भी कह सकती हूँ हां कह सकती हूँ अरे एन आईसो ट्रोपिक से A वर्ड लेलू और आईसो ट्रोपिक से I वर्ड लेलू तो क्या मैं इसे I बैंड और क्या मैं इसे A बैंड भी कह सकती हूँ बस इतनी चोटी सी बात मेरे को बता दीजे। अरे हाना बोलो, ठीक है, ये दोनों की दोनों बैंड, रॉड लाइक स्ट्रक्चर की फॉर्म में, एक दूसरे के पैरलल, एक लॉंगिट्यूडनल एक्सिस में अरेंजड होते हैं, एक्टन थिन होते हैं, मायोसन थिक होते हैं, इतनी छोटी सी बात, आइक एस आपको समझ मे लए आगई होगी 5 यह था अपने दोनों बैंड इस तरीके से प्रेजेंट होते हैं अब हमारे जो आई बैंड है मालो यह मेरा अक तन यहसे आई बैंड के यह क्या है एक एलास्टिक फाइपरuter एक शुड़ प्रेजेंट है, है ना, वो हमने वहीं पर बोल दिया था, तो इसमें तो कोई मतलब वो वाली बाती नहीं है, तो हमारा जो आई बैंड है, वो एक इलास्टिक फाइबर है, जिसके बीचों बीच, अगर मैं एक लाइन से ऐसे ड्रॉ करूं, एक कट करूं, एक्जाक्ली उसको बाइसेक्ट करूं, उसे हम कहते हैं Z-Line, क्या कहते हैं, Z-Line कहते हैं और थिन फिलामेंट ये जो अपना अट्टन है, ये इस Z-Line से बहुत अच्छे तरीके से जुड़ा हुआ होता है, तो बहुत जादा difficult वाली कोई बात नहीं है, है ना, similarly, बस अपना myosin है myosin क्या है anisotropic band a band उसके अंदर भी इसी तरीके से एक thin fibrous membrane present होती है जिसे हम क्या कहते है M-line कहते हैं तो कोई यह rocket science नहीं है यह बस उसका बीचों बीच जहां cut लग रहा है ना उसको जो online ठीक है यह कोई अपना दिक्कत वाली आजसच बात है नहीं ओके अब हमारी जो NCRT है वो कुछ इस तरीके का डाइग्राम बनाती है मैंने क्या कहा सुनना बटाजी एक मैंने कहा Z-line है ना किस में किस में बोली मैंने मैंने बोली आइसो ट्रॉपिक बैंड में बीचों बीच कट करती है Z-line मालो ये है मेरा Actin ये क्या है मेरा Actin देखते जाना बिल्कुर ड्रॉइंग मेरी इंटरनेशनल लेवल है फिर तुमको दिक्कत हो जाएगी ये वाला टॉपिक अगर तुमने ध्यान से समझ लिया ना फिर तुमको बहुत इजीली चीज़े समझ में आ जाएगे और ये क्या है मेरे पास आई बैंड है आई बैंड को बीचो बीच कौन बाइसेक्ट करती है अभी तुम्हें समझ में आएगा मैं वो क्यों बता रही हूं बता दो यार जल्दी बोलो एक लाइन बाइसेक्ट करती है उसका मैंने अभी अभी एक नाम बोला था Z-line इधर भी क्या प्रजंट है Z-Line, ये तो है मेरे पास I-Band, इसी तरीके से यहाँ पर बीच में क्या प्रजंट होता है ये प्रजंट होता है मेरे पास M, मोटा मयोसिन, ये कौन है, ये मेरे पास, अपने पास क्या है Myosin present है, A band present है तो अब NCRT क्या कहती है आप इस एक Z line से दूसरी Z line के बीच का जो distance है न ये जो area है न This area is termed as sarcomere NCRT कहती है इस area को sarcomere कहते है and this is the functional unit of contraction अब मैं आपको इस chapter में आगे contraction के बारे में पढ़ा रही हूँगी है ना उसमें actually contraction हो का रही है वो जानने के लिए वो function हो का रहा है वो जानने के लिए आपको सिर्फ ये area पे focus करना है ये area आपको पता होना चाहिए अब अगर आप देखे तो कुछ area इसका ऐसे overlap है है ना और कुछ area इसका अभी तक overlap नहीं है इस zone को कहते है H zone तो अपने मोटे myosin का वो वाला zone जो overlap नहीं है उसे कहा जाता है H zone अब आपको जिसको ये diagram प्यार से समझ में आ गया होगा उसको खुद से ही समझ में आ गया होगा कि जब contraction हो रही होगी तो शायद ये एक दूसरे के उपर इस तरीके से जा रही होगी Z line अपने पास पास आती होगी H zone छोटा हो जाता होगा और इस तरीके से अपने पास पूरी की पूरी जो contraction है वो होती होगी और इस तरीके से अपना system contraction का जब मैंने muscle सीधी करी तो ऐसे relax होगया जैसे मैंने अभी छोड़ा है जैसे ही मैंने contract करा तो ये दोना आपस में एक दूसरे के ओपर overlap कर जाती होगी कितना प्यारा system अपनी body के अंदर बना रखा है तो जब हम resting state में होते हैं ये हलका हलका इस तरीके से एक दूसरे को overlap कर रही होती है फिर जब हम contract करते हैं अपने पास वहाँ पर छोटा होता जाता है अब तुम को होगे वाजी वाजी मज़ा आगया मज़ा आगया अब फटा फट से आखरी topic इसको पढ़ा दीजिए कि contraction होती कैसे है अरे contraction होने से पहले थोड़ा सा मायोसिन, मोटे मायोसिन और एक्टिन के बारे में भी जान लेते है वो दिखते कैसे है है ना तो थोड़ा सा अपने contractile proteins जो हमको अभी contraction में help करेंगे उनके बारे में बटा जान लेते है नमबर वन मेरे पास यहाँ पर क्या आता है actin आता है which is the thin filament चिक है तो चलो actin के बारे में बात कर लेते है तो actin जो मेरे पास है ना वो किससे बना होता है ऐसा बना होता है ऐसी दो filament से तो ये एक filament हो गया ये दो filament ये दो filaments यानि F actin से मिलकर बना होता है मैं किसका structure बता रही हूँ मैं अपने actin का structure बता रही हूँ actin दो helically wounded F actin यानि filamentous actin से मिलकर बना है अब तुम कहोगे बोल तो रहे हो filament, filament, filament छोटे-छोटे filament तो कहीं आपने दिखाए नहीं filament तो आप कहीं दिखानी रहे ऐसा structure तो हमको suit नहीं कर रहा थोड़े से filament जैसा filamentous structure दिखाऊ ना छोटे-छोटे filaments दिखाऊ हाँ जी दिखा देते हैं तो हमारे पास यहाँ पर क्या हो गई दो filaments हो गई क्या हो गई दो filaments actin हो गई जो एक दूसरे के उपर wounded है और ये filament इन गोगलू इन गोलूओं से मिलकर बनी है इन globular actin से मिलकर बनी है जिन्हें मैं क्या कहती हूँ जी actin कहती हूँ तो actin किस से मिला है filamentous actin से बना है वो helically wounded है वो खुद monomers बहुत सारे monomers का polymer एक बनता है किसका globular actin जी actin का बनता है ठीक है? ओके इसके अलावा कुछ और हाँ इसके अलावा एक और प्रोटीन की दो filament और इस एफ एक्टिन के close रन करती है जैसे ये ऐसे filament थी ऐसे ही एक और धागा ऐसे रन करता है जिसे हम कहते हैं ट्रॉपो मायोसिन जिसे हम क्या कहते हैं? ट्रॉपो मायोसिन कहते हैं इस तरीके से ट्रॉपो मायोसिन नामक एक और धागा अपने पास रन करता है अब तुम कहोगे क्या वो भी ऐसे ही गोलूओं से मिलकर बना है? नहीं वो गोलूओं से मिलकर तु नहीं बना लेकिन उस पे regular intervals पे कहीं कहीं पर ट्रॉपो निन बैठा होता है क्या बैठा होता है? ट्रॉपो निन बैठा होता है और कैसे होगा? क्या होगा? क्या ट्रॉपो निन का काम होगा? उसके बारे में हम बात करेंगे लेकिन अपना ये structure ये diagram जो है वो खतम हो गया इसी के साथ our actin is done actin थोड़ा सा tough था हो गया लेकिन तो मैंने क्या कहा ये मेरे पास यहाँ पर है filamentus क्या present है बिटा filamentus मेरे पास यहाँ पर present है जो किसे मिलकर बना है फटा फट मिरे को comment section में बोलते जाओ ऐसे छोटे छोटे globe से यही आद करके जाने अपने को किसे जी actin से मिलकर बना है इसमें पारलेली क्या रन कर रहा है tropomyosin tropomyosin की कहीं कहीं पर बैठा है troponin इतनी छोटी सी बात समझ में आ गई ओके ऐसे ही myosin का structure दिखा दूँ दिखा देती हूँ तो अब हमारे पास myosin क्या है मोटा myosin यह किसे मिलकर बना होता है यह myosin ना माई माई करता रहता है तो मेरे myosin मीरो myosin से मिलकर बना होता है myosin किसे मिलकर बना है मेरे myosin से मिलकर बना है अच्छा तो हमारे पास यहाँ पर क्या होगा बहुत सारे मीरो मायोसन होते हैं, मैं थोड़ा सा मीरो मायोसन दिखता कैसे है, उसके बारे मैं आपको बता देती हूं, तो इस मीरो मायोसन के दो पार्ट होते हैं, क्या क्या दो पार्ट होते हैं, एक ऐसे, ऐसे आप नागी निमाजिनती है, मतलब कहतो रहा है, जो लोग कहत correlärt दोर सबस्क्रारण के आबकुझ कहपड दोर से की ए वासोटी सांप सबस्क्राणार को अपने पास इसमें क्या प्रेजंट है दो इंपॉर्टन्ट पार्ट एक तो क्या प्रेजंट है इसके पास एक globular head, जिसमें अपने पास प्रेजंट है छोटी सी एक arm प्रेजंट है और इसके पास present होती है एक तेली, ठीक है इसलिए इस पार्ट को Heavy mirror maiosin कहते हैं और इस पार्ट को Light mirror maiosin कहते हैं वो मोटा हैना, so that is termed as heavy mirror maiosin तो यह अपने पास इस तरीके से बहुत सारे मीरो मायसिन हमारे पास होते हैं रैगिलर इंटर्वल्स पर यह एक दूसरे के साथ अंगल बना रहे होते हैं क्रोस बना रहे होते हैं जुसे हम क्रोस आम के नाम से भी जानते हैं आपकी NCERT के अंदर कुछ इस तरीके का डायाग्राम जो है NCERT बनाती है ये तो ये जैसे ये एक मीरो मायसिन ये ये दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे क्रॉस बना रहे हैं तो इसे क्रॉस आम के नाम से जाना जाता है ठीक है Finally आपने कहा कि मीरो मायसिन कैसा होता है वो आपने बोला आपने बोला कि एक्टन कैसा होता है वो भी आपने बोला Now बहुत हो चुका है इस पार्ट को खतम कर दीजिए We want to talk to Bonnie now अब फटा फट से Bonnie को लाइफ में लेके आईए हम ठक चुके है ठीक है अगर आप इसके चोटी में आप देखेंगे तो इसके पास एक ATP binding site present है क्या present है ATP binding site present है This is active ATPase enzyme site जहां पर site अपने पास present होती है एक्टन को बाइंडी करने के लिए क्या होता है actually प्रॉपोनिन जो आपको मैंने पढ़ाया ना that is also हट जाएगा प्रॉपोनिन क्या करेगा हट जाएगा इसके पास भी यहां पर इसी तरीके से एक active binding site होती है किसको bind करने के लिए myosin को bind करने के लिए उसके उपर masking ट्रॉपोनिन ने कर रखी है सुनते जाना अब मैं तुमको बताती हूँ कैसे system होगता है ध्यान से सुनना बटा लास्ट टॉपिक है इस पार्ट का बहुत प्यार से समझाऊंगी इतना प्यार से समझाऊंगी तुमको जिंदगी पर याद रहना चाहिए किसी तरीकी का confusion तुमको रहने नहीं दूँगे बस तुम सुन लेना दो पांच मिनिट ये टॉपिक थुड़ा ऐसा है जिसमें तुमको फोकस लगाना पड़ेगा अच्छो देखो ये क्या था ये क्या था active ये क्या था myosin अभी अभी हमने ऐसा structure देखा था सारको मिर हमने पढ़ा था तो एक था active एक था myosin अब आपको करना है contract तो अब इनको सपना तो आ नी रहा ऐसे contract करेंगे एक दूसरे का सहरा लिना पड़ेगा एक इसको और इसको दुनों को bind करना पड़ेगा और एक दूसरे को पकड़ के ऐसे खीचना पड़ेगा तभी एक दूसरे के उपर overlap कर पाएंगे मालो ये है मेरा actin ये है मेरा myosin अभी ये ऐसे बैठे हुए must relax तुम्हारी muscle पड़ी है लेकिन जैसे ही तुमको contract करनी है सपना तो इनको आएगा नहीं कि चलो हम करते हैं नहीं एक दूसरे को पकड़ किया आजा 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 contract करते हैं ऐसे contraction होता है तो इसका मतलब इन दूनों के पास एक ऐसी site होनी चाहिए जहां ये एक दूसरे के साथ bind कर सकें और एक दूसरे के साथ overlap कर सकें तो जैसा कि मैंने कहा कि हमारे actin के पास ऐसी site होती है जहाँ पर वो क्या कर सकता है वो myosin को bind कर सकता है और हमारे myosin के पास भी ऐसी site है जहाँ पर वो actin को bind कर सकता है myosin की site यह है और actin की site यहाँ पर है बट तक वेस्चिन इस कि actin के जहाँ binding की site होती है वहाँ पर तो चोकड़ी मारकर बैठा है ट्रोपोनिन वहाँ पर तो टोपी बनी हुई है ट्रोपोनिन की अब आप क्या करोगे अब आप जब तक ट्रोपोनिन नहीं हटेगा तब तक य जो मैंने कहा था कैलिशियम का तो अपने ट्रोपोनिन को बेटा जी कैलिशियम से पता नहीं क्या प्यार है तो जैसे ही आपने क्या किया आपने decide करा कि मुझे क्या करनी है contraction करनी है तो तब ही आपका central nervous system ने एक motor neuron के थुरू signal भेजा भी motor neuron क्या होती है वो अगले चाप्टर में हम पढ़ी लेंगे वो अपने पास आएगी muscle से होते हुए वो आपको याद करने की जुरत नहीं वो भी अगले में हो जाएंगे इन्हें हम कह signal पहुंचेगा और signal कहां तक पहुंच जाएगा signal पहुंचेगा आपने अभी एक structure पढ़ा था कि अंदर प्रेजेंट है सार को प्लाज्म बाहर है सार को लैमा तो अपना signal आया उसने इस सार को लैमा को पकड़के हिला दिया कि चल फटा फट से शुरू कर काम तो यहाँ एक नियूरो ट्रांस्मिटर रिलीज हुआ यह सब अभी आपको याद करने की जुरुतनी अगला chapter मेरे को वही पढ़ाने है अभी तो बस आप याद रखो कि एक message आया जिसने इस सार को लैमा को हिलाया सार को लैमा हिलते ही अंदर का system भी हिलेगा कौन हिला endoplasmic reticulum endoplasmic retic reticulum से निकला क्या निकला calcium और troponin को बिटा जी calcium से बड़ा ही प्यार है troponin जाएगा किसके पास calcium के पास troponin हटा तो क्या होगा अपने पास actin के ऊपर जो binding की site थी वो site क्या हो जाएगी खाली मेरे पास हो जाएगी होगी की नहीं हो गई अपने पास यहाँ पर है ना ठीक है इसी तरीके से साथ में अपना यहाँ पर ATP भी release हुआ ATP हमारे पास यहाँ पर आया उसका hydrolysis हुआ ATP ने energy दी ATP में वो तूटा और myosin के head को यह तो ATP is binding site है ना तभी वो जाकर active होती है ना तो ATP गया वहाँ पर जाकर bind करा और खौल दिया उसने इस site को अपने पास खोल दिया जैसे ही site दोनों की दोनों खुली दोनों के बीच में एक क्या बना एक bond हमारे पास यहाँ पर बना जिसे हम क्या कहते हैं cross bridge कहते हैं तो एक जगह पर हमने troponin को हटाया किसकी help से calcium की help से दूसरी जगह पर जहाँ पर ATP आया और उसने वहाँ पर चीजों को active किया और दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे bind किये और अब उसने उसको अंदर खीचा उसने उसको अंदर खीचा और contraction मेरे पास हुई एक दू ऐसे ही मुझे वापस normal करना है state को तो फिर से ADP को ATP में convert हो जाना चाहिए हमारे calcium को वापस से अपने troponin को छोड़ कर चले जाना चाहिए तो इस तरीके से system होता है इसका just उल्टा कर दो यहाँ पर ATP ADP में और PO4 माइनस में टूटा था अपने पास अब वो वापस से ATP बना देंगे यह फिर से हो गया यहाँ पर अपना calcium ने troponin को दोका दे दिया troponin इधर वापस आ गया फिर से relaxation हो गई contraction, relaxation, contraction, relaxation इस तरीके से एक cross bridge जो है वो अपने पास यहाँ पर बनता रहता है और यह जो theory है इस theory का नाम होता है sliding filament theory क्योंकि यहाँ पर चीजें जो है वो एक दूसरे के ऊपर slide कर रही है क्या कर रहे है slide कर रहे है तो इसे कहा जाता है sliding filament theory ओके ठीक है लास्ट अब बहुत जादा अगर तुम इस तरीके से active in active करते रहोगे तो गड़बर तो मेरे पास बिटा होगी ही है ना तो बस अब बहुत जादा अगर करते रहते हैं तो बहुत जादा अगर repeated activation करोगे अपने पास muscle की तो उसकी वज़े से oxygen वहाँ पर नहीं हो पाईगी तो anaerobic respiration स्टार्ट होगी और lactic acid बन जाएगा तो बहुत बार होता होगा ना तुमारे ऐसे हाथ कहले आस तो बढ़े हाथ बढ़क रहे हैं आस तो बहु उसके लावा कुछ muscle ऐसी होती है जो अपने पास एक उनके पास red color का oxygen storing pigment present होता है उसे हम कहते हैं myoglobin तो जैसे अपना hemoglobin था hemoglobin O2 को उठा कर लेके जा रहा था ऐसे ही muscles में जो oxygen को store कर रहा है that is termed as myoglobin कुछ के अंदर myoglobin जादा तो myoglobin को hemoglobin की तरह सोचो तो जिसके अंदर myoglobin जादा यानि hemoglobin जादा वो कैसा होगा red होगा लाल लाल लेक दम तो वो muscles जिनमें myoglobin जादा उनका reddish color होता है तो उन्हें हम red fibers कह देते हैं है ना ऐसी muscles के पास अब myoglobin जादा है तो oxygen जादा होगी तो mitochondria भी जादा होने चाहिए क्योंकि बहुत ATP बनेगी तो इसी लिए इन वाली muscles को aerobic muscles के नाम से जाना जाता है on the other hand जिनके पास myoglobin कम है वो या तो pale दिखती है या whitish अपने पास दिखती है muscles उन्हें हम white fibers के नाम से जानते हैं उनके पास mitochondria कम ही होते हैं लेकिन उनके पास sarcoplasmic reticulum जो है वो हाई होता है और वो anaerobic process के उपर depend करती है इसी के साथ आपका इस chapter का जो first वाला half है वो खतम हो गया अब बची अपनी पास चुन्टू सी अपनी bones क्या सभी लोगों को यहां तक पूरा का पूरा जो part है वो समझ में आ गया किस तरीके से muscles contract करती हैं कैसे चीजें हो रही हैं यार मेरे को बस इतना सा बता दीजे ्ला है, पल defekt. आप्लात, आपलात, आप्लात, आप्लात. ठीक है अब स्टार्ट करते हैं अपने भूनी के साथ यह मेरा बड़ा यह फिवरेट आपपक है। इस टॉपिक में 20 मिनट कीच के लगेगी है यह जी बात करते हैं कितनी मसल होती है कितनी नहीं होती है फटा फट से देखिये जी आजे ये फटा फटा तो हमारे skeletal system में bones हैं हमारे skeletal system में कुछ cartilages भी अपने पास यहां पर present हैं आपको अगर खाना चबाना है तो आपको jaw bones चाहिए आपको walk करना है तो आपको limb bones चाहिए तो हमारी body में एक special connective tissue है जिसे हम bone या फिर cartilage कहते हैं तो हमारी body में bones present होती हैं कहीं कहीं पर cartilage होता है Now what is the difference between this bone and cartilage? Difference क्या है? तो जैसा कि आपको पता है हड़ियां strong होती हैं तो ये hard बनी होती हैं और कहते हैं na calcium खाया करो strong बनोगे तो इनके अंदर क्या present होता है? हमारे पास calcium salts present होते हैं जबकि ये बिचारी थोड़ी सी comparatively weak होती हैं प्लायबल होती हैं दिख रहा ना तुमको प्लायबल तो इनके अंदर condroitin salts present होते हैं क्या कभी कोई भूलेगा? नहीं भूलेगा human कितनी bones से मिलकर बना है? हम humans 206 हटियों से मिलकर बने हैं साथ में कुछ cartilage अब 206 हटिया कहां कहां है? एक तो मेरे पास ये बीचों बीच का system और एक मेरे पास यहां पर क्या हो गया? side का system तो एक क्या हो गया? axial skeleton और दूसरा मेरे पास यहां पर क्या हो गया? appendicular skeleton यानि अपने जो हाथ पैर हमारे पास हैं तो दो पार्ट अपने पास हो गए axial skeleton और appendicular skeleton axial skeleton में अब यहां पर देखते जाना फटा फट बिटा जी एक क्या हो गया? axial skeleton और एक क्या हो गया? appendicular skeleton तो बीच वाला axis जो axis में है axial जो side में है वो क्या हो गया? appendicular axial skeleton में 80 वोन्स प्रेजन्ट होती हैं main axis में मुझे तो लग रहा है एक तो skull एक क्या हो गया? आगे की तरफ ribs ये वाली sternum और पीछे की तरफ vertebra आप अपनी body में भी imagine कर लीजिए आपका skull इधर sternum side में ribs और पीछे vertebra यही axial skeleton का पार्ट होंगे होंगे की नहीं होंगे? होंगे? चीक है skull को थोड़ा और detail में देख लेते हैं skull के क्या-क्या पार्ट है? skull में दो set of bones हैं एक तो उपर का cranium और एक यहाँ पर सामने वाला अपना facial bones तो दो पार्ट इसके हो गए एक तो cranial bones और एक क्या हो गई? facial bones यह total कितनी होती है? 22 bones होती है cranial कितनी होती है? cranial होती है 8 सुनना दिमाग तुम अपना एक बर तुमारे दिमाग तो है नहीं वैसे है पर फोड़ के देखो फोड़ के देखो एक दम cranial वाहा solid है एक दम देखा तुमने से solid, बिल्कुल solid है तो cranial bones जो होती है ना वो एक दम tight होती है उनकी hard protective covering होती है क्यों? क्योंकि brain को protect करने के लिए है ना जो कि जो हमारे facial bone है वो कितनी है अपने पास यहाँ पर चौदा हमारे पास है जो frontal part को बना रही है उसके अलावे एक single यहाँ पर एक U-shape की bone होती है जो हमारे hood में होती है तो hood में है बकल cavity के hood में है तो उसे कहते हैं hyoid और उस bone को भी हम skull का ही part पांगते हैं तो मैंने आपको क्या बुला? हमारे skull के अंदर एक cranial bones हो गई एक facial bones हो गई cranial bones tight है strong है facial bones आगे वाली 14 अपने पास हो गई एक hood में hyoid अपने पास यहाँ पर present है उसके अलावा ear में भी होती है तीन अपने miss ear के अंदर वैसे तो mr ear है लेकिन अपने miss ear में भी तीन bone होती है कौन कौन सी जैसे तुम्हारे कानों में भरा है malice malice से अंदर जाओगे incus अंदर step रखोगे तो stapes तो malice, incus, stapes ये भी ear की bones होती है और इनको मिला कर क्या कहा जाता है ear ossicles के नाम से जाना जाता है ठीक है? ओके अब cranial bones के नाम याद कर लेते हैं जैसा कि आपको यहाँ पर clearly दिख रहा है front में front में क्या हो गई? frontal bone front के pair में क्या हो गई? parital bone ध्यान से देखते जाना अगर आप इन भाया को देखेंगे आपको एक यहाँ पर क्या नजर आएगी? front में नजर आएगी frontal bone है ना? एक इसके pair में नजर आएगी parital bone फिर इसके यहाँ पर भी एक नजर आ रही है temporal bone तो front में frontal frontal के pair में parital और पीछे occipital क्योंकि जब भी तुम पिटते हो तो यहीं पिटते हो मम्मी मार दिया ना से चड़ाक का गुमा के तो पीछे occipital और यहाँ पे side में बची temporal bone temporal bones तो स्कल में क्या क्या होगे? frontal parital temporal occipital done face में बात कर लेते हैं hoodum के नीचे hyoid यह क्या है? mandible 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 की भेन maxilla तो mandible maxilla नाक में nasal bone आखों में तुमारे lacrimal glands होते हैं सुना है तो lacrimal bone तो lacrimal bone के इत्थे इत्थे ही होती है lacrimal bone तो इत्थे मतलब ethmoid वहाँ पर ethmoid भी है lacrimal भी है तो मैंने नीचे face में क्या कहा? नीचे कहा अपने पास यहाँ पर यह NCRT डाइग्राम देती है इधर मैंने कहा mandible mandible की बहन maxilla साथ में याद रखना नाक में nasal याद करने की जरुरत नहीं आखों के इत्थे ही होती है lacrimal तो ethmoid और lacrimal और एक यह अपनी बची sphenoid bone sphenoid bone और यहाँ पर अपनी zygomatic bone बहुत प्यारी है तो zygomatic bone से हसी है जरा smile कर दीजिए है ना तो zygomatic bone तो यह सारी की सारी bone human skull के अंदर हमको देखने को मिलती है जो आपकी N-C-E-R-T दिखाती है ओके बटा जी तो यह अपने पास यहाँ पर हो गया उसके बाद अब अगर यह मेरे पास है यह आपका सर है तो सर अब नीचे इधर articulate भी करेगा this is occipital occipital को अब नीचे अपनी आगे body के साथ भी जुणना पड़ेगा vertebra के साथ भी जुणना पड़ेगा हाँ तो occipital से निकलते हैं दो occipital condyle ऐसे condyle जो हमारे पास articulate करते हैं किसके साथ vertebral column के साथ किसके साथ vertebral column के साथ अब ये vertebral कितनी है कितनी vertebra है total total कहाँ पर है dorsally dorsal side में total 26 vertebra present होती है याद करिए सबसे पहली आप क्या कहते हो कि आहे दर्द हो रहा है मेरे तो cervical हो रहा है सुना है तुने सुना है तुमने बहुत बहुत लोग ऐसे कहते है मेरा तो cervical हो रहा है तो सबसे पहली जो अपने पास रहेंगी वो कौन सी रहेगी cervical vertebra रहेगी उसके बाद आपने कल पढ़ाई था ये वाला region क्या कहलाया जाता है thorax कहा जाता है यानि उसके बाद जो vertebra रहेगी वो thoracic vertebra आपने पास यहाँ पे रहेगी फिर इसको थोड़ा और लंबा कर दो तो लंबार region और फिर अपनी दो बहने साथ रहती है sacral and cocageal this ये जो अपनी पूचसी बनी हो यह न यहाँ पे ये sacral and cocageal तो ये अपनी total 26 vertebra मिलकर बनाती है सरवाइकल कितनी साथ उसमें 5 जोड़ दो 7 plus 5 equals to 12 लेकिन बीच में लिखना है उनको तो thoracic 12 lambar 5 sacral होती है one fused fuse हो जाती है वो इसलिए one fused cocageal भी one fused तो वो fused होती है ठीक है तो क्या-क्या मैंने बोला अपने पास यहां पे फिर से मैंने कहा हमारी जो vertebral column है वो किस से मिलकर बनी है 26 serially arranged vertebra से बनी है dorsal side के उपर skull के base में main framework हमारा बना रही है इनके बीच में आप अगर आपने देखा हो vertebra कुछ ऐसी होती है अब यह vertebra है क्यूं यह है क्यूं तो आपने एक word सुना होगा हमारी spinal cord वो spinal cord ना इनके बीच से पास कर रही होती है तो यह क्या करती है उसको protect करने का काम करती है head को और ribs को attachment भी देती है तो एक तो इनके अंदर से spinal cord पास करती है देखो ना इधर ribs, ribs इधर जाके attach हो रही है तो ribs को attachment देती है हमारे back का एक musculature बनाती है अगर नहीं होती वर्टीब्रा तो हम ऐसे होते है बीचे से सोचो यह हो गया अपने पास वर्टीब्रल कॉलम कितनी कितनी थी सब से cervical हो गया फिर लंबार और बीच में थोरेक्स यह साथ, यह पांच, यह बारा fused, coccyx उपर SC sacral and coccyx यह हो गया मेरे पास यहां पर अच्छा अच्छा, अब मेरे पास क्या बचा, बचा sternum, sternum क्या है अगर आप ध्यान से यहां पर देखोगे तो यह देखो एकदम बीचो बीच, thorax के midline में एक flat bone है यह dorsal side पर यह ventral side पर यह हो गई अपनी sternum उसके बाद बात करते हैं ribs के बारे में अब यह ribs आप देखेंगे तो total ribs के होते हैं 12 pair, कितने pair 12 pair आगे यह किस से connected है sternum से, पीछे यह किस से connected है vertebral column से पीछे किस से connected है अपने पास vertebral column से तो ventraly sternum से पीछे vertebral अब, इसलिए इन्हें bicephalic कहा जाता है क्या कहा जाता है bicephalic कहा जाता है क्योंकि दो articulation नंकी है एक इधर articulate कर रही है इधर articulate कर रही है तरी और प्छा से अ throne आपका बूनी ने में three रिपे तोट गया यह वाली देखो आपकी the ribs तूटी हुए हैं ना बिटा टूटी नियु ओए रिप्स ये सच में ऐसा ही होता है अगर आप ध्यान से देखेंगे जो टोटल बारा वर्टीबरा मेरे पास यहां पर है वो उन रिप्स में पहली जो साथ रिप है वो साथ रिप इधर स्टर्नम से कनेक्ट हो रही है पीछे वर्टिब्रल कॉलम से कनेक्ट हो रही है उसके बाद आठवी नौमी और दसवी नंबर की रिब्स जो है वो देखो यहां पर इस से जाके कनेक्ट हो रही है और यह स्टर्नम से यह अपनी साथवी यह आठवी यह नौवी यह दस्वी यह तीन हो यहां पर जाके कनेक्ट हो रही है और यह फिर स्टर्नम से जाके कनेक्ट हो रही है लेकिन यह पीछे वर्टिबरल कॉलम से अटेज्ट है ग्यारवी बारवी ने तो ब पहली साथ ribs हैं, वो क्या होती हैं, आगे भी connected और पीछे भी connected, तो उन्हें हम true ribs के नाम से भी जानते हैं, किसकी help से connect होती हैं, ये hyaline cartilage की help से connect होती हैं, उसके बाद मेरे पास क्या आया, 8th, 9th and 10th rib, वो क्या करती हैं, directly sternum से नहीं जुड़ती, वो 7th rib से hyaline cartilage की help से जुड़ती हैं, और वो फिर जाकर sternum से जुड़ता है, तो इन्हें हम false ribs या फिर vertebrochondral ribs के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इनका काम vertebra से ज़्यादा जुड़ना है, last but not the least, 11th and 12th number की ribs, जिने हम वो तो हवाओं में उड़ रही हैं, floating ribs के नाम से भी जानते हैं, और कल आपने एक thoracic cage के बारे में पढ़ा था, जिसके बीच में lungs थे, तो ये जो thoracic cavity एक तरीके से हो गई, ये thoracic vertebra, ribs और sternum की help से मिलकर बन रही हैं, इसे हम क्या कहते हैं, rib cage, तो ये ribs पीछे thoracic vertebra और आगे sternum, ये मिलकर क्या बनाते हैं, rib cage बनाते हैं, इसी के साथ आ आपका axial skeleton system जो है, वो खतम होता है, I hope यहां तक जो चीजें हैं, वो समझ में आ गई होंगी, हंजी, clear, okay, clear सभी को, अब मैं बोलूं appendicular system, अब मैं appendicular system बोलूं बटा जी, ठीक है, अब बात करते हैं किसके बारे में, appendicular system के बारे में, यानि हाथ और पैरों के बारे में, एक हाथ में तीस बोन, दूसरे हाथ में तीस बोन, पैर में तीस बोन, दूसरे पैर में तीस बोन, तो हर limb के अंदर, तीस तीस बोन होती हैं, टोटल कितनी हो गई, 120 हमारे पास यहां पर हो गई, अब एक हाथ की बोन के बारे में बात कर क्या क्या हो गए हिव मेरस कि क्या हो गई विरस उसके बाद अप ऐसे चरब बना जाओ ऑन गहीं एधर वाली बोन को रेडियस और नीचे वाली ल्ट इस वाली बना रहा ऐसे हाथ करके देखो रेडियस बन जाएगा तो ये क्या हो गई? हुमेरस, ये क्या हो गई? रेडियस, उसके नीचे क्या हो गई? अलेना अब हाथ की बात कर लेते हैं इधर जोडने का हेल्प करोगे करोगे की नहीं करोगे तो कौन सी होनी चाहिए वहाँ पर? कारपल, जिसे हम कहते हैं रिस्ट बोन क्या कहते हैं? रिस्ट बोन, कारपल से निकली क्या? मेटा कारपल कारपल से क्या निकली? मेटा कारपल और फिर अपने पास फैल गई कौन? फैल गई कौन? अब तुम खुद गिल लो याद करने की जुरत नहीं है तुमारी ये उंगलियों के बीच में जो ऐसे निशान है ना बीच में गिन के देख लो एक, दो, तीन, चार, पांच है साथ, आड, नो, दस, ग्यारा, बारा और अंगुठे में दो ही होता है तेरा चौदा, इसका मतलब फैलंजिज है, टोटल चौदा यहाँ पर एक इधर आई, दूसरी तीसरी, चौथी, पांचवी मेटा कारपल है, पांच बची क्या, बची अपने पास कारपल, रिस्ट बोन होती है आठ आठ चीक है चीक है, क्लियर इतनी छोटी सी बात सबको तो यह हो गया, अपने पास क्या, हमारे पास हाथ की सारी, की सारी बोन्स, ओके अब आ जाते हैं, पैर पे पैर पे भी, इसी तरीके का सिस्टम है हुमरस की जगह पर फीमर, रेडियस और अलना की जगह पर टीबिया एंड फिबियूला टीबिया एंड फिबियूला कारपल की जगह पर टारसल मेटा कारपल की जगह पर मेटा टारसल और फैलेंजिस की जगह पर फैलेंजिस तो उपर क्या आ गई, उपर आ गई फीमर देन मेरे पास आ गई टीबिया and fibula उसके बाद अपने पास आ गई phalange सरी हमारे पास आ गई tarsals टarsals के बाद metatarsal और metatarsal से बन गई मेरे पास क्या phalange phalange कितनी 14 metatarsal कितनी 5 लेकिन आपने अगर सुना हो यहां पर एक नीग आप भी होती है जिसे हम पटेला के नाम से जानते हैं जहां पर तुम्हारा दिमाग है exactly वही वाली तो इसका मतलब आपने तो कहा था कि टोटल 30 बॉन्स होती है हात में भी टोटल 30 बॉन्स होती है पैर में भी बाकी तो सेम सिस्टम अपने पास यहां पर इसमें भी है उसमें भी हमारे पास है ठीक है माल लिया हमने लिकिन आपने तो यहां एक पटेला एक्स्ट्राइड कर दी फिर अब भून खतम कहां से करोगे तो हमारे पैर के अंदर आठ नहीं होती साथ टारसल्स प्रेजेंट होती है बस यह डिफरेंस मेरे पास है ठीक है तो यह चीज अपने पास हो गई I hope सभी लोगों को समझ में आ गया होगा नी क्या हमारे पास है एक पटेला अपने पास है जो कप शेप का बोन हमारे पास होती है ठीक है दन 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 क्लियर नैंसी अब नहीं हुआ यार चेंदस तक कंबली तो क्या कर सकती हूँ मेरे पास इलाज थोड़ी है तुम्हें इतना छोटे बच्चों की बात क्यों करते हूँ दस मिनट और बारा मिनट और लग जाएगी या क्या कर सकते हैं मैं चप्टर तो नहीं छोड़ सकती ना आएं तो ट्राइंग मैं बखवास करी हूँ बात करी हूँ फिफ्ट क्लास के बच्चे थोड़ी हो अच्छा इसके बाद अब एक लास चीज बच्चे अब आपने ठीक है सब बोला यह हो गया एक्जियल सकालेटन यह हो गया अपेंडिकुलर सकालेटन अब यह क्लाविकल के बारे में तो आपने बात ही नहीं करी इस हाथ को इसके साथ जोड़ू कैसे इस पैर को इसके साथ जोड़ू कैसे उन बोन्स के बारे में भी तो बात कर लो तो वो portions जो हमारी इन bones को जो upper limb है, lower limb है, इनको axial skeleton के साथ जोडने का काम करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं, girdles, उन्हें क्या कहते हैं, girdles, तो girdles अपने पास यहां पर, अगर नीचे वाले portion को क्या कहा जाता है, pelvis, तो इसे क्या कहा जाएगा, pelvic girdle, और को जोड़ेगी पेक्टोरल गर्डल जो पैर को जोड़ेगी पेल्विक गर्डल ठीक है जी अब दोनों गर्डल को डीटेल में देख लेते हैं सबसे पहले मेरे पास क्या आता है पेक्टोरल गर्डल आता है अब पेक्टोरल गर्डल में एक आपने बड़ा ध्यान से देखा ह यहां पर एक बोन दिखती है यहां पर एक बोन दिखती है कि नहीं दिखती है तो हमारे पास क्या प्रेजंट हो गई स्कापला एक ऐसी बोन देखी होगे आपने लार्ज ट्राइंगुलर शेप की एक फ्लाट सी बोन देखी होगी थॉरिक्स के डौरसल साइड पर second और seventh ribs के बीच में present होती है। 2nd से 7th rib के बीच में present होती है. On the other hand, clavicle पने पास क्या है? Clavicle कुछ इस तरीके की present होती है. Clavicle कुछ इस तरीके से अपने पास यहाँ पर होती है. ये क्या है? एक long, slender bone मेरे पास यहाँ पर है. इसे हम collar bone भी कहते हैं. क्या कहते हैं? कॉलर बोन भी अपने पास यहां पर कहते हैं ठीक है जी ओके अब अब यह जो क्लाविकल है और यह जो स्कापुला अपने पास यहां पर है अगर आप यहां पर देखेंगे अगर आप यहां पर देखेंगे यह रही मेरी क्लाविकल और यह रही मेरी स्कापुला से यह एक पा यह निकलाई पार्ट जो इस क्लाविकल के साथ जुड़ रहा है अगर आप ध्यान से देखेंगे यह इस के साथ जुड़ रहा है देखरें आप लोग तो हमारे पास जो क्लाविकल होती है वो स्कैपुला के साथ आर्टिकुलेट करती है कैसे, scapula से एक यहाँ पर क्या निकलता है spine-like structure निकलता है scapula में एक elevated ridge होती है जो spine-like structure बनाती है यहाँ पर एक process बनती है जिस process को कहा जाता है acromion उस acromion में, मालू यह है मेरा elevated ridge वो elevated ridge है यह, यह है मेरा acromion और इस acromion में बनी है एक cavity जिसे हम कहते हैं glenoid cavity यह glenoid cavity किसके साथ articulate करती है देखो तुमको खुद ही दिख रहा है यहाँ पर क्या होगा, humorous होगा humorous तुमने ऐसे गुमा के देखो तुमको खुद ही फील होगा कि humorous शायद ऐसे fit है किसी चीज में तो इस glenoid cavity में तो यह हो गया मेरा acromion acromion के नीचे हो गई glenoid cavity तुम खुद एक बार सोच के देखो मुझे, मुझे इस scapula को एक तो clavicle से जोड़ना है और एक किस से जोड़ना है? humorous से जोड़ना है तो अगर आप देखेंगे यह जो ridge निकला यहाँ acromion बना यह किस से जुड़ रहा है? clavicle से जुड़ रहा है और इसके नीचे अगर देखोगे एक cavity बनेगी जिसे glenoid cavity कहते हैं जो humorous के साथ जुड़ रही है तो कभी भी आपको confusion नहीं होनी चाहिए किसी भी तरीके से कि acromion कैसे कर रहा है और glenoid cavity अपने पास कैसे है कैसे चीज़े हो रही है इस तरीके से अपनी उपर pectoral girdle जो है वो बन रही होती है लास्ट बट नॉट दे लीस्ट इस दा pelvic girdle pelvic girdle के अंदर present होती है दो coxal bone ये किसे मिलकर बनी होती है तो हमारे पास अगर आपने एक सुना हो this is pubic symphysis symphysis मतलब जहां जुड रही है चीज़े तो इस region को कहा जाता है pubic symphysis this is this region is termed as pubic symphysis तो ये वाली bone pubis ये वाली bone भी pubis चीक है उसके अलावा एक ileum इधर istium and pubis ileum, istium and pubis ये तीन bone अपने पास present होती है लेकिन अगर आप देखोगे तो ये तीनो bone जुड़ी हुई है कोई ऐसे नहीं कि अलग है तीनो bone देखो यहां से देखो ये तीनो bone जुड़ी हुई है तीनो, ileum, istium pubis तो ये तीन bone मिलकर हमारे पास क्या करती है एक इधर तीन ileum, istium pubis जुड़ी है एक इधर तीन ileum, istium pubis बनी है और ये दोनों मिलकर pelvic girdle बना रही है इसी तरीके से इनके अंदर भी जैसे वहां glenoid cavity थी यहां पर भी एक cavity है जिसे हम acetabulum कहते है जिसमें femur articulate करती है तो इस तरीके से अपना पूरा का पूरा system जो है, वो होता है acetabulum present होता है जहां पर femur articulate करती है, तो एक हाफ pelvic girdle का इधर दोनों आगे सामने मिल रही हैं fibrous cartilage की help से जिसे हम, ये pubis bone है तो pubis जहां आके जुड रही है pubic symphysis ये हो गया अपने पास पूरा का पूरा NCRT का किस तरीके से skeletal system होगा क्या होगा, क्या नहीं होगा last second topic joints and उसके बाद disorders तो joints के अंदर मेरे पास कौन कौन से type के joint होते हैं उसके बारे में मैं बात कर लेती हूँ तो अब जैसा कि आपको पता है मेरी ये bone है और ये glenoid cavity है इस glenoid cavity के अंदर क्या है अपने पास movement हो रही है तो हर movement के लिए वहाँ पर joint है वो joints बने हुए हैं तो joints की तो जरूरत है अगर मुझे किसी भी तरीके की movement करनी है तो joints अलग-लग तरीके के हो सकते हैं हो सकता है bone और bone के बीच में हो सकता है bone और cartilage के बीच में जिनकी help से हमारे पास क्या होता है movement हम करा सकते हैं वरना तुम सोचो ना अगर ये एक मैरी bone होती ये दूसरी बोन होती, ये एक दूसरे के उपर ऐसे हो तो ये तो आसे रगडा मार मार के एक दूसरे को खतम कर देंगी, तुम चलोगे कैसे सोचो, इस हाथ में मेरे को चलना है, ये कैसे इतना फ्रिक्शन हो जाएगा, तो मुझे इनके बीच में एक फलक्रम सा बनाना हैं, ताकि मुवमेंट्स हमारी जो हैं, वो असान हो जाएगा, अलग-अलग तरीके के जॉइंट्स होते हैं, एक हमारे पास हो गया, फाइबरस जॉइंट्स, नाम ही बोल रहा है, फाइबर से बने हुए जॉइंट्स, ट्रॉंग फाइबर, कौन सी ऐसी जगह है तुमारी फाइबरस कनेक्टव टेशो से हमको सूचर लगाने हैं वहाँ पे और बिल्कुल स्ट्रॉंग ली जोड़ना है, तो फाइबरस जॉइंट कहां पर देखने को मिलते हैं, करेनियम में देखने को मिलते हैं, उसके बाद क्या आता है, कार्टिलेजिनस जॉइंट्स, का मतलब क्या हो गया, थोड़ा कार्टिलेज से बने हुएं, अब कार्टिलेज का मतलब ना तो बहुत ज्यादा सॉफ्ट हैं, ना बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग हैं, तुम्हारी बोडी का कौन सा ऐसा पार्ट है, जो हलका फुलका मुडता भी है, लेकिन बहुत ज्यादा भी नही दो, last but not the least synovial joints जहां पर अच्छी खासी movement की आपको जरूरत है तो वो fluid filled हमारे पास यहां पर होते हैं ताकि अच्छी खासी हम movement कर सके जैसे कि number one यह है socket इसमें फसी है ball तो यह humorous और अपना pectoral girdle, यहां पर है ना इस joint को कहा जाता है ball and socket joint, ball and socket joint, छिक है अब मेरे हाथ को मेरे जो carpels है they want to slide, they want to glide तो carpels में होता है gliding joint gliding joint अब जब भी हम पूछते हैं metacarpel बोलो तो तुम सारी उंगलियों की दिखाते हो thumb को ना जादा लोग भाव नहीं देते तो इसे लिए carpel और thumb की metacarpel के बीच में जो joint है ना वो बड़ा sad रहता है तो उसे कहते है saddle joint तो कुछ joints के बारे में NCRT mention करती है number one क्या था? ball and socket joint क्या था बटा? number one ball and socket joint कहां कहां पर था? humerus में था और pectoral girdle में था दूसरा saddle joint अपना छोटा सांग उठा sad रहता है तो carpel और इसके metacarpel के बीच में saddle joint saddle joint इसी तरीके से एक होता है hinge हमारे कहां पर? knee joint knee joint में hinge और अगर आप देखेंगे तो आपकी जो vertebral column है उसमें एक का नाम होता है पहली का atlas एक का नाम होता है axis तो atlas को पा गई axis तो इन दोनों के बीच में joint जो होता है उसे कहते हैं pivot joint उसको पा गई तो ये चार joints के बारे में NCRT mention करती है I hope सभी आप लोगों को ये चीजें जो हैं वो याद रहेंगे last but not the least are the disorders of skeletal system number one हमारे पास यहां पर क्या हो गया skeletal system के disorders तो number one अपने पास यहां पर हो गया बिटाजी myasthenia gravis myasthenia gravis खुद की ही ग्रेव खोद रहा है my मैंने तो मैंने अपनी ही ग्रेव खोद ली यानि अपना ही मेरा immune system मेरे खिलाफ ही काम कर रहा है तो मेरा immune system मेरे ही neuromuscular junction को affect कर रहा है उसकी वज़े से मेरी skeletal muscle का paralysis हो रहा है weakening हो रहा है fatty हो रहा है myasthenia gravis मैंने ही अपनी ग्रेव खोद ली autoimmune खुद के ही immune system के खिलाफ दूसरा है muscular dystrophy destroy होना किसका destroy होना muscle का तो दीरे दीरे अपना जो muscle का degeneration होता है उसे क्या कहेंगे muscular dystrophy कहेंगे क्यों mostly genetic reasons की वज़े से फिर arthritis itis का मतलब क्या बोला था अगर inflammation हो जाए तो arthritis फिर आता है osteoporosis osteoporosis osteo मतलब तुवारी bones असे related और bones में हो गए पोर यानि के आपकी जो age के साथ bone है वो कमजोर हो गई जैसे कि especially females में menopause के बाद उनकी body में estrogen बहुत कम हो जाता है ठीक है तो इसलिए ना जैसे अभी मेरी मम्मा का menopause स्टार्ट हुआ तो I recommended her to start calcium वगएरा थोड़ा बहुत आप ले लिया करो क्योंकि उनकी bones का क्या होना स्टार्ट हो जागा estrogen उनकी body में कम होगा उसकी वज़े से उनकी mass जो है इवर पॉटी नहीं नहीं आरी तो क्या करते हो contractions लगाते हो तो याद करने के लिए बता नहीं वह याद करने के लिए बताने हुआ तो हमारे पास blood body का जो fluid है उसमें calcium नहीं बचा calcium नहीं बचा तो याद है troponin को तो calcium से ही प्यार था troponin हटके ही नहीं देगा हटके ही नहीं देगा तो contraction में इतनी दिक्कत आएगी तो wild contraction rapid spasm in the muscle गाउट के अंदर क्या हो गया ये भी inflammation of joints होता है लेकिन uric acid के crystals जमने की वज़श से ठीक है इसी के साथ आप लोगों का ये वाला जो chapter है वो पूर्ण रूप से खतम होता है I hope सभी लोगों को एक एक चीज जो है वो clear हो गई होगी समझ में आ गई होगी किसी बच्चे को किसी तरीके की कौनू तकलीफ दो मिनिट का पांच मिनिट का ब्रेक लेते हैं फिर start करते हैं अगला chapter किसी बच्चे को बटा किसी तरीके की कोई दिकत एक एक चीज समझ में आ गई सची बोलना मतला मेरे को खुश करने के लिए मत बोलना मेरे को खुश करके किसका बला हुआ है जो तुमारा होगा पंदरा मिनिट का ब्रेक महारानी, हैं ये पंदरा मिनिट का ब्रेक झाल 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 अब यह साट करता है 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 झाल झाल चलो जी स्टार्ट करते हैं कोई 10 मिनट 20 मिनट ब्रेक नहीं है अब स्टार्ट करते हैं याः घ्याँ चलो जलो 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 स्टार्ट करते हैं अरब खत्म करना है अपने को यारव टाइम वेस्ट नहीं नहीं दस मिनट का ब्रेक नहीं जिसको दस मिनट का ब्रेक चाहिए आप एक काम करो आप दस मिनट का ब्रेक ले लो फिर पीछे पीछ आते रहना हम आगे आगे जाते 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 आप पीछे पीछ आते रहना ठीक है आप पीछे पीछ आते रहो हम आगे आगे जाते जाते हैं चीक है? रिकोर्डिन तो इहरी पड़ी रहीगी ना? तो तो आते रहो तुमको ब्रेक लिए तो मेरको तो फटाफट कंफ्लिट करना पड़ेगा ना? चलो जी स्टाट करते हैं नूरल कंट्रोल अन कॉर्डिनेशन अब जैसा कि आपको पता है हमारे घरों में हमारे बॉड़ी भी एक गर से कम नहीं है एक एन्वाइमेंट जो इनस्टीबल हमको बना के रखने की ज़रत है ऐसा नहीं होना चाहिए यार किसी अंकल ने आके बोल दिया कि तुमारे बेटे से तो कुछ नहीं होता आप अपने अंदर का जो एन्वाइमेंट है आप अपने अंदर की जो फीलिंग्स हैं उन फीलिंग्स को अपने पास वहां पर चेंज करके पैज़ो तो हमको एक इनर स्टेबिलिटी बना कर ही हमेशा काम करना पड़ेगा तब ही हम अपना लाइफ में काम्याब हो पाएंगे तो इसी process को कहा जाता है homeostasis, क्या कहा जाता है homeostasis, यानि अपने home में हमने एक static environment बना लिया है, internal stability को maintain कर लिया है, तो मानलो अगर बाहर बहुत जादा temperature हो गया, तो तब भी मेरे को उतना ही body का temperature maintain करना पड़ेगा, बाहर बहुत जादा गर्मी है, तब भी मेरे को अपनी body का तो इसके लिए बहुत अलग अलग जो organs अपने पास है, हमारे जो organ system है, उन सब की क्या लगेगी, coordination अपने पास यहां पर लगेगी, मिलकर अपने पास काम हमको करना पड़ेगा, जैसे अपने पास physical exercise आप कर रहे हो, तो उस time पर आपकी exercise, आप energy की demand आपकी बढ़ गई, क्य इसके लिए आपको सास भी जलदी जलदी लेना पड़ेगा, ओटू की supply भी तो आपको जलदी जलदी चाहिए, तो आपक की supply जलदी चाहिए, तुमने रसपाइरेट्री सिस्टम पड़ा है, तो हाट को मसल और अधिल को सब फो मिलकर coordinate करना पड़ेगा, और coordinate करके एक दूस दो system इसके लिए होते हैं एक होता है neural system एक होता है endocrine system अब जैसे यह human body मेरे पास यहां पर है इसके अंदर ऐसे चोटे चोटे fiber की form में nerve fibers पूरी बाडी में ऐसे मेरे पास फैले हुए हैं लेकिन फिर भी ऐसे चुंटे चुंटे cell रहे जाएंगे जहां तक हम इन fibers को नहीं प हचा सके तो वहाँ पर endocrine system यानि chemical coordination अपना role play कर रहा होगा तो एक मेरे पास यहाँ पर क्या हो गया neural system उसरा मेरे पास यहाँ पर क्या हो गया endocrine system ठीक है तो neural system और endocrine system एक दूसरे के साथ coordinate करते हैं organized function organized work करते हैं synchronized function करते हैं तो इसका मतलब endocrine system के अंदर कौन आते होंगे chemicals आते होंगे किस की form में hormones की form में जो हम कहते हैं ना रहे मेरे आज तो hormone मेरे को मन कह रहे हैं कि आज तो काम करने का मनी नहीं कर रहा कहते हैं ना हम तो hormones एक तरीके से message लेकर आई है तो hormones अपने पास हो गए वह नेक्स चाप्टर में हम पढ़ते हैं इसके बाद और एक हमारे पास यहां पर क्या हो गया neural system neural system यानि नर्व यानि fibers जो एकदम पॉइंट से पॉइंट कनेक्शन यहां पर पहुंचा रहा है अब एकदम पॉइंट तो पॉइंट कनेक्शन है तो इसका मतलब फास्ट तो होगा ही तो neural जो connection अपने पास होता है जो neural system अपने पास होता है that is organized network of point to point connection for quick coordination जबकि endocrine system hormones के थूँ हो रहा होता है इससे next chapter में हम उसके बारे में बढ़ रहे होंगे ठिक है चलो अब बात करते हैं इस chapter में neural system के बारे में इतनी बात सबको समझ में आ गई कि नहीं आ गई इतनी बात तो समझ में आ गई ना क्या होते हैं चीज़ें कैसे होती हैं क्या क्या अपने पास है तो homeostasis internal stability maintain करने के लिए coordination तो लगेगी किसकी help से करूंगी neural system और endocrine system की help से करूंगी एक fibers के थुरू point to point connection प्रोवाइड कराएगा एक hormones के थुरू connection अपने पास प्रोवाइड कराएगा ये simple सी बात मेरे पास हो गई चीज़ें चलो neural system किस से मिलकर बना होता है पहले तो उसके बारे में बात करते हैं तो neural system में बहुत highly specialized neurons present होते हैं नाम ही बोल रहा है neural system में neurons ठीक है क्या सब के अंदर ही इतना well developed होता है नहीं vertebrates के अंदर एक well developed neural system है लेकिन जो lower in vertebrates हमारे पास है ना जैसे hydra उनके पास इतना well developed neural system नहीं होता उनके पास कुछ neurons present होते हैं इंसेक्ट्स में थोड़ा और कीडे थोड़े और समझदा रहे तभी तो खाये जा रहे ना और जग है हमारी जिंदिगी बरबाद कर दिये तो उनके पास थोड़ा और अपने पास better organized system होता है उसके पास ganglia, neural tissue के साथ-साथ ganglia भी present होते हैं brain भी present होता है तभी तो हमारी जिंदिगी बरबाद कर पा रहा है अभी ganglia क्या है? वो चीजें chapter खतम होते होते आपको automatically समझ में आ जाएंगी तो इनके पास brain के साथ ganglia और कुछ neural tissues भी present होते हैं चीक है? अब हम बात करते हैं अभी इस chapter में हमारा एक ही concern है वो है human nervous system के साथ human nervous system एक अगर आप देखें तो एक है हमारा central nervous system एक है हमारा peripheral nervous system जैसे हमने bones के बारे में पढ़ाना as it is same bones में भी हमने क्या पढ़ा था? एक थी हमारी axial skeleton एक था हमारा appendicular skeleton इसी तरीके से यहाँ पर चीजे होती है जो human nervous system मेरे पास है ना बटा जी वो है एक बीच में central nervous system और एक है periphery में peripheral neural system अब center में क्या क्या है? एक तो brain और एक अभी अभी मैंने तुमको बोला था vertebra से पास करती है spinal cord तो दूसरा अपने पास क्या हो गया? इसके अंदर दो तरीके से चीजें अपने पास होती है क्या? अब मेरे पूरे body में आप सोचिए एक तो हाथ हाथ वो जिनकों मैं खुद से control कर रही हूँ involuntary और एक मेरे organs, मेरा pate, मेरे lungs जिनकों मैं control नहीं कर रही तो एक system होगा autonomic system और एक होगा somatic system होगा की नहीं होगा? अरे हाँ ना बोलो तो हमारे बास यहाँ पर क्या हो गया? एक हो गया central nervous system brain and spinal cord और इनके अलावा इनसे associated जितनी भी nerves हैं वो हो गई peripheral nervous system में ये वाली जो pate weight के पास होंगी autonomic nervous system फिर जहाँ पर मैं थोड़ा खुद को control कर रही होंगी वो क्या होगा? somatic nervous system अब autonomic में कहीं पर हमारी body sympathy दिखाती है कहीं नहीं दिखाती तो एक sympathetic nervous system एक paras sympathetic nervous system अब इनको थोड़ा सा detail में हम पढ़ लेते हैं सबसे पहले मैं बात करती हूँ किसके बारे में? central nervous system के बारे में central nervous system यानि जो center में बैठा है बीच में गदी पर बैठा है अब जो हमारे घरों में बीच में गदी पर बैठा है वो क्या करता है? वो ही सारी information को process करता है वो ही सारे decision अपने पास लेता है तो central nervous system में brain और spinal cord है जो information को process करता है हमारी body को control करता है ठीक है उसके अलावत जितनी भी central nervous system से जुड़ी हुई nerves हैं वो सारी के सारी किसका part होती है peripheral nervous system का part होती है जिसमें दो तरीके के fibers अपने पास होते हैं जैसे आपने क्या पढ़ा था excretory system में efferent arteriol पढ़ा था और efferent arteriol पढ़ा था सेम उसी तरीके से मैंने क्या कहा central nervous system से जितने भी fibers निकले या फिर जितने भी fibers उसके पास आए उन्हें हम क्या कहते हैं peripheral nervous system का part मानती है अब जो हमारे पास central nervous system के पास आ रही है उसे क्या कहेंगे efferent fiber कहेंगे जो हमारे central nervous system से signal लेकर जा रही है उसे exit कर रही है क्या हम उसे efferent fiber कहेंगे E से exit और E से efferent तो हमारे पास दो तरीके के fibers यहां पर प्रेजन्ट होते हैं एक जो central nervous system पे signal को लेकर आते हैं efferent fibers दूसरा जो central nervous system से signal लेकर जाते हैं efferent nerve fibers ठिक है अच्छा मेरे हाथ पे चमाटा पड़ा चोट लगी मेरे को मेरे हाथ ने उस चीज़ को sense किया और sense करके signal central nervous system के पास भेजा क्या मैं इसे sensory system भी कह दूँ क्या मैं इसको sensory अपने पास कह दूँ क्योंकि इसने sense करा और sense करके central nervous system को भेजा और दूसरा एक word तो आपने सुनाई होगा बिटा जी motor nervous system तो दूसरे वाले को जो signal लेकर brain से जा रहा है उसे हम क्या कहते हैं motor nervous system कहते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारा central nervous system बैठा है यहां से जो exit कर रहा है effirent या फिर motor किस के पास organs के पास वहां से जो sense करके signal लेकर आ रहा है उसे हम क्या कहते है efferent या फिर sensory अपने पास कहते हैं this is peripheral जो कि दो तरीके से हो सकता है voluntary जिसमें मैं voluntarily अपना role play कर रही होंगी और involuntarily जिसमें मैं अपना role play नहीं कर रही होंगी यानि एक somatic neural system और एक autonomic neural system autonomic यानि जो automatically चीजों को करवा रहा है कौन सी muscle थी जो automatic काम करवा रही थी पढ़ा की नहीं पढ़ा अभी बताई थी तुमको smooth muscles हमारे pate weight में elementary कैनाल में वहाँ पर present होती है तो ये हो गया autonomic जो कहीं पर sympathy दिखाता है sympathetic nervous system कहीं पर नहीं दिखाता parasympathetic और जो skeletal muscle तक जहां पर मैं voluntarily अपनी चीजों को control कर रही होंगी उसे हम कहेंगे somatic neural system इसके अलावा वैसे जरूरत नहीं थी लेकिन हमारी NCRT एक special नाम mention करती है उस नाम को हमारी NCRT कहती है visceral nervous system अभी मैंने तुमको बोला था visceral word कहां यूज करते हैं बटाजी जहां जहां पर हमारे पास organs होते हैं तो अपने पास ये क्या कहती है इसने पता नहीं क्यूं लेकिन एक peripheral nervous system जो हमारे विसरा तक चीजों को लेकर जाता है signal को और विसरा से वापस लेकर आता है उसका हम कहते हैं visceral nervous system उसमें nerves होती हैं, fibers होती हैं, ganglia होते हैं plexuses अपने पास present होते हैं वो सब चीजें matter नहीं करती लेकिन इसने पता नहीं क्यूं नाम रखा otherwise हमने peripheral nervous system में उसको बोल दिया था लेकिन ये थोड़ा और उसको credit देना चाता था थोड़ा और importance देना चाता था तो उसने थोड़ी और importance अपने पास यहां पर दे दी I hope इतनी छोटी छोटी चीज़ें जो है वो सभी लोगों को आ गई होंगी समझ में किसी बच्चे को किसी तरीके की यहां पर कोई दिक्कत हां जी हां जी बटा जी किसी बालक को किसी तरीके की कोई दिक्कत इस चाप्टर में टोटल मुझे 43 या 44 के आसपस पेज़ कराने हैं ठीक है 10 पेज़ आपके अल्रेडी हो गए हैं पूरी स्पीड से चल रहे हैं 10 पेज हो गए टोटल 45 के आसपस मेरे को इसमें कराने हैं फटा फट खतम कर देंगे ये चाप्टर तो एक गंटे में खतम कर देंगे क्योंकि आय बची नहीं एर बचानी कुछ भी बचानी ठीक है चलो अब थोड़ा सा जो इसकी structural and functional unit है neuron उस neuron को समझते है उस neuron को समझते है visceral nervous system कुछ नहीं है वो है peripheral nervous system ही पर क्यों इनको पता नहीं क्या मन किया कि विसरा तक जो पहुचाता है उसका नाम बस visceral nervous system रख दिया और कोई difference नहीं है चलो अब बात करते हैं हम हमारी structural and functional unit of neural system neurons के बारे में ठीक है? चलो अब neuron का structure देखते हैं तो neuron के अंदर ये क्या present है? मेरे पास present है एक cell body क्या present है? एक cell body cell की body में cell में क्या क्या होता है? cell में होता है cytoplasm cell body में भी है cytoplasm cell में होता है nucleus cell body में भी है nucleus किसी को कोई दिकात नहीं है तो हमारी cell body के पास cytoplasm होता है हमारी cell body के पास nucleus होता है और कुछ छोटे छोटे से granules हमारे पास present होते हैं जिनने हम कहते हैं नीजल्स granules जिनने हम क्या कहते हैं नीजल्स granules अपने पास यहाँ पर कहते हैं ठीक है बिटा जी ठीक है विसरा का मतलब होता है बिटा बॉडी के ओर्गन बताया तु था कहा ध्यान रहता है ठीक है अच्छा अब इससे निकले होते हैं कुछ डंडे ऐसे डंडे डंडों को क्या कहेंगे डंड राइट्स जैसे अपना न्यूरान एक्जाक्टली अपनी बॉडी क तरह इमाजन करके देखिए आपकी बॉडी के अंदर क्या है आपकी बॉडी के अंदर ये है फेस को कमपार कीजिए सेल बॉडी के साथ कर लिया सेल बॉडी है तो साइटो प्लाज्म होगा निुक्लियस होगा और 뜨र्किस गान एग जॉन और फिर आपके पैर सबसे नीचे आपके पैर ऐसे ही एक जॉन खतम होगा एक जॉन का टर्मिनल आया हमारे दो पैर इसके तीन पैर और ऐसे नौब जैसा structure इसने भी जूते पैन रखे हैं जूते तो मस्त है बाबु जी अपना एक जॉन खतम है यहाँ यहाँ एक कौन का टर्मिनल ये कहा टर्मिनिट करता है जूतों पर नॉब जैसा स्ट्रक्चर है जहां पर सिनाप्सिस होगा सिनाप्स का मतलब होता है कहीं पर जुड़ना तो ये होगा लास्ट साइनाप्टिक नॉब साइनाप्टिक नॉब क्या काम होगा साइनाप्टिक नॉब का क्य अब ही मैं बस आपको एक neuron का स्ट्रॉक्चर याद कराना चाहती हूं मैंने क्या कहा एक neuron को अपने बॉडी से इमाजन कीजिए आपके बीचों बीच क्या प्रेजंट है फेस प्रेजंट है एक्जाक्ली सेम इसी तरीके से सेल बॉडी हमारे पास होती है उसमें nucleus हो गया उसमें cytoplasm हो गया उसमें छोटे छोटे ग्रानियूल्स नीजल्स ग्रानियूल्स हो गए इधर हैं आपके बाल तो बाल निकाल दो इधर हो गए dendrites नीचे आपकी ये वाली बाड़ी इसकी जगे बना दो exon फिर आपके पैर ये हो गए आपके इस तरीके से पैर उनमें पहना दो जूते तो ये हो गए हमारे synaptic knob इसे कहते हैं exon इसे कहते हैं cell body इनहें कहते हैं dendrites और इसे कहते हैं synaptic knob क्या सभी लोगों को neuron का structure समझ में आ गया तो हमारे पास जो neuron है that is the structural and functional unit of neural system ठीक है तो neuron क्या होते हैं एकदम चुंटे चुंटे से structure होती है microscopic structures हमारे पास हैं एक क्या हो गई cell body जिसमें cytoplasm है और जैसे cell में organelles होती हैं ऐसे ही इसमें भी organelles हैं और छोटे छोटे से granular structures present हैं जिने हम नीजल्स granules कहते हैं जिने हम क्या कहते हैं नीजल्स granules कहते हैं उसके बाद अपने पास यह क्या हो गया ऐसे लंबा सा लंबा सा एक fiber distal branch जिसकी branching ऐसे निकलेंगी उसे हम क्या कहते हैं exon कहते हैं एक क्या हो गए इधर छोटे छोटे जिनसे ऐसे fiber निकले हुए हैं डंडे से इन्हें कहते हैं dendrites तो dendrites क्या करते हैं cell body से इस तरीके से repeatedly निकल रहे होते हैं दिखरा है आपको और साथ में यहां cell body में नीजल्स granules थे कुछ नीजल्स granules dendrites के उपर भी present होते है चीक है जी ओके नो यह सब चीजें काम कैसे करती हैं कैसे signal आता है कैसे चीजें अपने पास जा रही होती है यार मैं background music का कुछ कर नहीं सकती ना बिटा this is west bengal यहां पे background music पूरी जिन्दगी नी रुखता tomorrow I am going home ठीक है अगली classes से यह सब नीज होगा मेरे घर पे यह सब श कल मैं घर पहुंच जाओंगे कल मेरी फ्लाइट है तो अभी तो तुमको मैंनेज करना पड़ेगा तुमको तो फिर भी कम आवास सुनती है क्यामरा उतना capture नहीं करता यह सब मेरे को ज्यादा सुनती है मैं उस चकर में और डबल चीक चीक के और बोलते हूं मेरे को कल रात म पांच घंटा लगाता और बूल के ठीक है तो इवन आयम मैंनेजिंग राइट तो थोड़ा बहुत तुमको मैंनेज करना पड़ेगा तो मैं कुछ कर नहीं सकती मेरे पास इलाज होता मैं कर देती मैं इतनी पुलिस कंपलेंस की हुई है जो लोग मेरे पेड कोर्स के बच् कोई solution नहीं है चलो तो हमारे पास किस तरीके से अपने पास यहां पर signal आता होगा आप खुद सोचिए मेरे पास कोई signal आया यहां पर ऐसे उड़ता उड़ता हवाएं आए उड़े जब जब जुल्फ हैं तेरी तो सबसे पहले कोई भी signal आते ही इस डेंडराइट इस जाता होगा और पास करके फिर अगले नियूरॉन की तरफ जाता होगा तो इस तरीके से अपने पास यहां पर सिस्टम होता है क्या होता है हमारा जो डेंडराइट है वो इंपल्स को सेल बॉडी की तरफ भेजती है सेल बॉडी आगे एक्जॉन की तरफ और एक्जॉन बॉ गुष के अलावा एक छोटी सी चीज, अब कुछ एक्जान ऐसे हैं जिनको थोड़ी सी शरम आती है, वो शरमीले से हैं, शीत अपने पास यहां पर बनाते हैं, चीक है? तो दो तरीके के अपने पास यहां पर होते हैं, हमारे पास क्या है ना, हमारे पास कुछ सल्ज हैं, जिने हम कहते हैं स्कौान सल्ज, कौन से, स्कौान सल्ज, सुनते जा ना बटा जी ध्यान से, ध्यान से सुनो प्लीज, है ना, तो हमारे पास क्या प्रेजंट हैं, स्कौान स शीथ ऐसे बन जाती हैं, जिसे हम कहते हैं माईलिन शीथ और कुछ के अंदर ये शीथ नहीं बनती, है ना ये स्क्वान सेल ऐसे नंगू-पंगू पड़े होते हैं, वहां पर कोई माईलिन शीथ नहीं बनती, छीक है, उसके अलावा अगर आपने इंध्यान दिया हो, मैंने जो structure बनाया है, उसमें बीच में यहां पर ऐसे खाली जगे छोड़िये, छोड़िये कि नी छोड़िये, तो यह जो खाली जगे है, आप physics में पढ़ते हो, node, internode, अरे पढ़ा होगा oscillation waves वाले chapter में, मुझे भी याद है, पात साल हो गए पढ़े हुए मेरेको, नीट किया था, तब बढ़ा था, यह node, internode, मेरेको भी आद है node, तो यहां पर भी, जहां पर ऐसा छोटा छोटा पार्ट, जहां कुछ present नहीं है, क्या मैं उसे node कह दू, nodes of ranvir के नाम से उनको जाना जाता है, तो कुछ ऐसी जगे होती है, जहां पर sheet होगी, अब sheet होगी, तो म एकटम कोई अच्छी sheet नहीं बनी हुई, है न, तो उस, वो काईसा होगा, थोड़ा काला काला सा होगा, और जिसके उपर एकदम sheet बनी हुई है, मेकप की sheet जो लगा कर आया है, वो कैसा होगा, वो थोड़ा सा वाइट वाइट अपने पास यहां पर रहा होगा, उसमें, कहेंगे उसे हम कहेंगे नॉन माइलीनेटेड जो की ग्रे कलर की थोड़ी सी अपने पास यहां पर होती है ठीक है अब जहां शीथ बनी है एकदम प्रॉपर शीथ बनी है वहां पर सिगनल जल्दी फिसलेगा या फिर तुम खुद बताओ कॉमन सेंस है मिरको बताओ यहां मेरी शीथ है शीथ पर जल्दी सिगनल फिसलेगा या फिर जहां पर शीथ नहीं बनी हुई वहां जल्दी फिसलेगा अरे जहां चिकना चमेला बना है वहीं पर क्या होगा वहीं पर चीज़ें जल्दी फिसलेंगी तो माइलीनेटेड में फा शीत कहा रही होगी तुम्हारी बॉडी में सेंट्रल नर्वस सिस्टम में तुम्हें जल्दी सिगनल को प्रोसस करवाने की जरुरत है या फिर तुम्हारा परिफरल नर्वस सिस्टम में जल्दी ज़रु आपस यहां पर हो गई अगर आप exon को ध्यान से देखेंगे एक squan cell जिस पर myelin sheath नहीं है एक जिस पर है जो non-myelinated है वो grey color की होगी slow अपने पास यहाँ पर होगी this is enveloped by squan cells यहाँ पर myelin sheath अपने पास नहीं बनती है यह autonomous या somatic neural system में यानी peripheral neural system में देखने को मिलता है जबकि दूसरा myelinated यानी white यानी fast चीज़ें यहाँ पर बहेंगी जो हमारे cranial nerves यानी हमारे brain हमारे spinal cord के अंदर देखने को मिलेगा these are enveloped by sheath squan cells इसमें enveloped होते हैं और उनके बीच में जो gap होता है उसे nods of ranvir के नाम से जाना जाता है क्या सभी लोगों को इतनी छोटी सी बात सम समझ में आई चीख है उसके अलावा तीन तरीके के neurons होती हैं जैसे कि क्या क्या जैसे कि हमारे पास यहाँ पर अगर आप अपनी आख को देखें आख में इधर से signal आ रहा है पीछे से signal brain के पास जा रहा है चीख है तो क्या हो रहा है इसमें एक डेंडराइट एक एक एक्ज आणराइट है और एक एग्जोन है इधर से signal आया इधर से गया यानि इसके दो सिर इसके दो पोल है एक ये प्रीके के neurons को ईए पोलर नियूरॉन कआ जाता है ठीक है लेकिन जैसे आप यह कहां देखने को मिलेगा रेटीना आफ आई में लेकिन आपका जो ब्रेन है आपके ब्रेन में इधर से सिगनल आ रहा है इधर से आ रहा है इधर से आ रहा है बहुत सारी जगह से सिगनल आ रहा है तो बहुत सारी जगह से सिगनल आ रहा है तो आपके पा लेकिन दो या दो से ज़ादा dendrites होती हैं यानि multipol हैं तो इस तरीके के उसको क्या कहा जाएगा multipolar neuron कहा जाएगा last but not the least embryonic stage embryonic stage में मम्मी कहे बेटा थोड़ा सा सीधा हो जा दर्द मत कर बच्चा सुनता थोड़ी है नहीं अपन अंदर रहेंगे मम्मी हमको कोई मतलब नहीं है वो signal लेता ही नहीं है तो जब हम embryonic stage में होते हैं तब हम signal लेते ही नहीं है हमारे पास सिर्फ exon होता है तो हम कैसे होते हैं यूनी पोलर होते हैं ठीक है बेटा जी तो तीन तरीके के neurons हो गए multipolar, bipolar, unipolar रटने की जरुरतों पड़ी ही नहीं आप common sense से सोचते जाएए multi यानि multipoles जहां पे काफी सारे pole हैं तो कहां पर जरुरत पड़ेगी cerebral cortex में इधर से signal उदर से signal उदर से signal आई के अंदर इधर से signal आ रहा है इधर से जा रहा है तो अपने पास एक exon एक dendrite, bipolar और unipolar जब हम embryonic stage में होते हैं हमको नहीं लेना वाई किसी का signal हम वही गरेंगे जो अपना दिल में आएगा तो वो क्या हो गए unipolar neurons मेरे पास ही हां पर हो गए ठीक है बिटा इतनी छोटी सी बात आ गई समझ में चालो वेरी गुड उसके अलावा मैंने कहा था आपको समझ में थोड़ा सा बता देंगे गैंगलिया क्या होता है नूकलिया क्या होता है तो जैसा कि आप cell body आप पढ़ते आए हो अभी cell body को central nervous system में nuclei के नाम से भी जाना जाता है ठीक है और peripheral nervous system में गैंगलिया के नाम से भी जाना जाता है तो कोई rocket science नहीं है what is nuclei, what is ganglia, nothing यही है nerve fiber को central nervous system में tract के नाम से जानते है peripheral nervous system में fiber के नाम से जानते है तो बस यह नाम है वैसे NCRT कहती नहीं है कि आप इनको जानो कहां पर क्या कहते है लेकिन फिर भी मैंने बता दिया क्योंकि बहुत confusion रहती है गैंगलिया क्या है, क्या नहीं है तो इसलिए मैंने बता दिया किसको कहां पर क्या कहा जाता है बस वो नाम बदल दिया बात देखी चीक है, अच्छा अब अब बात करते हैं nerve impulse के conduction के बारे में that is one of the toughest part of this chapter कि यह nerve impulse conduct होती कैसे है चीक है कैसे यह signal आया क्या ऐसा हमारे पास exon में हुआ कि वो signal वहां से आगे गया और आगे जाकर पहुँचा अब सुनना मेरी बात ध्यान से यह important topic है बाकी सब्तों मैं इस chapter में फिर याद कराई दूगी यह 15-10 minute मेरे को लगेगी इस topic को कराने में चीक है उसके बाद फिर हम बचा हुआ करें यह तुमने समझ लिया जिन्दगी तुमारी सट है चीक है ध्यान देना एकदम इधर आजाओ सारा फोकस सब चीजें इधर होनी चाहिए यह सर्फ और सर्फ समझने का टापिक है समझ गए लाइफ सेट समझे नहीं कभी समझ नी आएगा ये तुमारा ऐसे सोच लो लाइफ का आखरी मौका है इसके बाद तो बस अब नीटी है फिर ये दवारा तुमको समझ में नी आएगा टापिक दवारा इसको आखरी बार है ऐसे, हर टॉपिक को ऐसे बढ़ो कि आखरी बार पढ़ रहे हो, ठीक. रेस्ट के बात करते हैं, मैं सिर्फ एक्जॉन के बारे में ही बात करूगी, यह है मेरा एक्जॉन, ठीक है? Okay? बाहर क्या है? यह एक्जॉन की मेंब्रेन है, ना? एक्जॉनल मेंब्रेन. अब इसके अंदर ना कुछ गेट्स होते हैं कौन-कौन से गेट इसके अंदर एक है sodium and potassium pump ठीक है एक है sodium gated channel एक है potassium gated channel मैंने क्या कहा मैं सिर्फ exon पढ़ा रही हूँ सुनते जाना बिटा प्लीज दिल से request है मैंने क्या कहा ये मेरे पास exon है exon में exonal membrane है इसके पास तीन गेट है sodium potassium pump sodium voltage gated channel potassium voltage gated channel इन दोनों के नाम ही बोल रही है ये voltage gated है यानि तुमको घर में voltage दे दे तब ही चलेगा कितना वोल्ट है यानि तुमको इनको शायद electricity देनी पड़ेगी या कुछ न कुछ करना पड़ेगा ये तब open होंगे या close होंगे लेकिन पंप घर में होता है ना पंप अपना हैंड पंप हर टाइम पर open है कोई उसको आके यूज करो तो अपने तीन गेट यहां पर हो गए sodium potassium gated pump वो हमेशा open होता है sodium voltage gated channel और potassium voltage gated channel कभी open होते हैं कभी close होते हैं अभी क्या हो रहा है जब हम resting state में हैं तो ये जो अपने पास sodium potassium pump है इस pump से क्या हो रहा है यहां पर चीजें कुछ बाहर जा रही हैं कुछ अंदर आ रही हैं देखना इस से जितना भी sodium अपने पास है ना जितना भी positive charge sodium है वो sodium बाहर जा रहा है सुनना ध्यान से मेरी बात जब हम normal resting state में बैठे हैं तो यहां पर तीन sodium बाहर जाता है और दो potassium cell के अंदर आता है इस pump के थुरू यह normal condition में हो रहा है इसका मतलब बाहर जादा positive charge है अंदर कम positive charge है हम relative बात करते हैं अभी जैसे तुम अगर मुझे कहोगे आप कहोगे तो यह आर वेरी intelligent है ना क्यों क्योंकि आपने अपने हिसाब से मेर को compare के आपने कहा कि थीक है हमसे तो intelligent है फिलाल यह तो आपके comparison में फिलाल मेर को जादा knowledge है तो I am intelligent पर मेरे को किसी topper के साथ जाके मेरे को तुम किसी और के साथ जाके खड़ा कर दोगे तो वहाँ पर मेरे को knowledge नहीं है फिर मैं ना लायक हो जाओंगी वो intelligent तो हम relative बात कर रहे हैं तो मैंने क्या कहा जब मैं normal rest कर रही हूं मेरा जो neuron है मेरा जो exon है वो rest कर रहा है तो 3 sodium बाह अंदर आते हैं यानि बाहर जो चार्ज है वो ज्यादा positive है और अंदर जो चार्ज है वो negative नहीं है लेकिन comparatively कम है तो अंदर मैं negative से उसको दर्शार रही हूं that's all मैं उसको क्या दिखा रहे हूं negative से उसको शो कर रहे हूं क्योंकि बाहर 3 Na plus है अंदर 2 K plus है यानि जब एक neuron एक exon rest भी कर रहा होता है तब भी दोनों के बीच में एक difference होता है जिसे हम potential difference कहते हैं यानि यहाँ पर भी एक electric potential difference plasma membrane के across present है तो क्या मैं इसे resting potential का नाम दे सकती हूं क्या मैं इसे resting potential का नाम दे सकती हूं तो जब हम rest कर रहे हैं उस समय भी हमारे पास यहाँ पर एक electric potential difference present है इतनी से बात हो गई simple ओके अब आया एक stimulus अब आया बाहर से एक signal signal आया आते ही अब gate खुलेंगे gate खुलते ही जो तुम sodium को अंदर नहीं जाने दे रहे थे तुमने sodium को तुमने ना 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 मैं हमेशा ऐसे याद रखती हूं sodium को हम कर रहे है ना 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 अंदर नहीं आ सकता तू ना के बोला के अंदर नहीं आन देगा इसलिए के अंदर आ सकता है और sodium अभी तक नहीं आ पा रहा था अब जैसे ही signal आया signal आते ही membrane sodium के लिए freely permeable हो गई और sodium अंदर भागा sodium अगर अंदर भागा तो क्या होगा polarity यह वाली reverse हो जाएगी अब comparatively इस particular यहां तो अभी भी ऐसा ही है क्योंकि signal तो सिर्फ अभी इधर है मेरे पास अंदर positive charge हो जाएगा जादा बाहर negative charge हो जाएगा और जब भी हम किसी चीज को active करते हैं क्या हम उसके लिए depolarize word यूज करते हैं कल भी हमने ECG पढ़ा था depolarize word यूज करा था तो क्या मैं इसे कहूं कि जैसे ही signal आया यहां पर depolarization मेरे पास हो गई बाहर negative charge बन गया अंदर positive charge बन गया तो यह भी तो एक potential difference है लेकिन action लेने के बाद यह potential difference बना तो इसे मैं क्या कहती हूं action potential कहती हूं जब मैं rest कर रही थी बाहर sodium जादा था बाहर positive charge जादा था अंदर कम था वो भी potential था लेकिन वो rest करने पे उसे मैंने resting potential कहा अब मैंने action लिया action लेने की वज़से चीजें अंदर भागी अंदर भागते ही अब भी एक potential अपने पास यहां पर बना तो अब मैंने इसे action potential का नाम दिया ठीक है ओके जैसे ही sodium इतना अंदर आया इतना sodium अंदर आया तभी potassium बोला एक काम करता हूं मैं जा रहा हूं भई क्या है यार हद हो गया यार सोडियम आए जा रहा है आए जा रहा है धीरे धीरे पोटेशियम कहेगा मैं जा रहा हूं फिर सोडियम बोला रहे पोटेशियम क्यों बुरा मान रहा है यार रहन दे मैं आना ही बंद करते हूं तो धीरे धीरे क्या होगा जैसे जैसे स्टीमुलस आगे यहां जाता जाएगा sodium के लिए जो permeability थी that was short lived जब signal आया तभी बस permeability थी उसके बाद उसकी permeability बन साथ में potassium के लिए भी permeability बढ़ गई और potassium अब बाहर चला गया और फिर से जो वो sodium और potassium जो वो plus और minus के बीच में balance था वो balance वापस से maintain हो गया उसी तरीके से वापस चीजें हो गई थोड़ी देर बाद फिर से यहां पर क्या हो गया फिर से यहां पर बाहर positive अंदर negative लेकिन इतनी देर में ये stimulus अगले पार्ट में जा चुका है यहां पर positive हो जाएगा यहां negative हो जाएगा फिर थोड़ी देर बाद यह भी normal हो जाएगा इतनी देर में ये action आगे जा चुका होगा इस तरीके से अपने पास चीजें आगे जा रही होंगी और इसे हम क्या कहते हैं? जब वापस से यह condition normal हो जाए उसे हम repolarization कहते हैं उसे हम क्या कहते हैं? repolarization कहते हैं तो कोई ज़ादा tough rocket science इस chapter के अंदर इस particular part के अंदर नहीं है मैं सारी चीज एक बार फिर से repeat करने जा रही हूँ सुनना बटा ध्यान से यह topic हमारा खतम मैंने क्या कहा? जब हमारा neuron rest कर रहा था वहाँ पर तीन gate थे sodium पोटाश्यम sodium voltage gated channel potassium voltage gated channel जो कभी open कब open होगा ये तो तब open होगे जब voltage आएगी जब signal आएगा लेकिन ये pump हमेशा open रहता है अभी क्या होगा मेरे पास? अभी मेरे पास ये gate अपने पास है अभी हम rest कर रहे हैं कोई signal नहीं आया मेरी body कुछ नहीं कह रही मस्त बैठी हुई है है ना? तो अभी अंदर कह रहा के? अंदर नहीं जान देगा तो अंदर नहीं जान देगा करके के तो आ गया अंदर बदले में ना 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 नहीं आने दिया कितने sodium को? तीन sodium को अंदर नहीं आने दिया इसका मतलब बाहर positive charge जादा है अंदर कम है तो comparatively क्या मैं बाहर charge और अंदर negative charge लगा दूँ बिलकुल लगा सकती हूँ अब जैसे ही stimulus आया sodium का gate खुला फटापट से खुलते ही sodium अंदर भागा अंदर भागा तो अंदर positive charge बढ़ गया depolarization हो गई कि अब action की वज़े से potential आया तो क्या मैं इसे action potential कह सकती हूँ कह सकती हूँ इतनी देर में sodium का gate भी खुलेगा वो कहेगा भाई साब क्या हो रहा है तिरको रहने अंदर रुख जा मैं जा रहा हूं एक कामकर मैं चला जाता हूँ वापस तो वो क्या करेगा फिर से री पॉलराइज करने के लिए वो खुद वापस जाना start कर देगा और फिर से एक balance वहाँ पर बनेगा लेकिन इतनी देर में इस बी location के ऊपर signal जो है वो पहुँच चुका होगा तो हमारे जो neurons होते हैं वो excitable cells होते हैं उनमें polarized states हमको देखने को मिलती है those are selectively permeable वो खुद से select करते हैं कि हम किसको permeability देंगे किसको अंदर जाने देंगे उसकी वज़े से एक difference बनता है उसकी वज़े से हमारे पास यहाँ पर पूरा का पूरा यह signal transport उटा है इस तरीके से I hope सारे चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी इस तरीके से impulse की conduction मुझे यहाँ पर देखने को मिलती है last but not the least अब इसको आगे transmit कैसे करते हैं आपने तो अभी तक बस इतनी बताई कि यह अगर मेरे पास क्या है मेरे पास एक मैंने तो अभी तक सिर्फ इतना बोला ना इस exon के through impulse कैसे transport हुई इस impulse के through कैसे transport हुई लेकिन आपने ये तो नहीं बोला नअब अगले exon के पास कैसे जाईगी वो भी तो बोलो वो भी बोल देते हैं वो भी बता देते हैं अब अगले एक्जॉन के पास कैसे जाएगी तो यहां तक तो हमने सीख लिया अब अगले एक्जॉन के पास कैसे जाएगी उसके बारे में भी जरा सा बात कर लेते हैं यह है अगला अपना नियूरॉन है ना अब क्या हुआ सुन्ना ध्यान से ये था मेरा एक्जॉन ये था मेरा एक्जॉन का टर्मिनल ये था मेरा साइनेप्टिक नॉब साइनेप्टिक नॉब के अंदर प्रेजन्ट होते हैं ऐसे छोटे छोटे से वेसिकल्स क्या प्रेजन्ट होते हैं साइनेप्टिक वेसिकल्स प्रेजन्ट होते हैं ये है मेरा साइनेप्टिक नॉब इस साइनेप्टिक नॉब में प्रेजन्ट हैं साइनेप्टिक वेसिकल्स अभी, अभी हमारे पास ये दोनों चीजें contact में तो नहीं है है ना, ये दोनों चीजें अपने पास contact में तो है नहीं तो signal ऐसा तो है नहीं उड़के जाएगा तो जब कोई चीज उड़के नहीं जा सकती जब कोई चीज contact में नहीं होती तो इसका मतलब बीच में कोई ना कोई फ्लूइड होगा, वो फ्लूइड चीज़ों को लेकर जाएगा ऐसा ही एक सिस्टम होता है, इन साइनेप्टिक वेसिकल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं निूरो ट्रांस्मीटर्स जो ट्रांस्मिट करने का काम करते हैं, क्या करते हैं? ट्रांस्मीशन का काम अपने पास करते हैं तो जैसे ही सिगनल आया, सिगनल आते ही साइनेप्टिक वेसिकल्स हिले, उन से निूरो ट्रांस्मीटर निकलेंगे निकल कर अपने पास यहां पर जाएंगे वो यहां पर फिर अपने पास जो अगला नियूरॉन बैठा है उन नियूरॉन के उपर प्रेजेंट हैं कुछ रिसेप्टर्स उन रिसेप्टर से जाकर बाइंड करेंगे अपनी जो भी बाते होंगी उसको बता देंगे और फिर वो क्या कहते है साइनाप्स साइनाप्स का मतलब दो चीजों के बीच में जुड़ना साइनाप्स का मतलब दो चीजों के बीच में एक जुड़ाव उसे हम कहते है साइनाप्स तो ये पूरा का पूरा दपा क्या है साइनाप्स है एक नूरॉन और दूसरे नूरॉन के बीच में जुड़ना तो जो मेंब्रेन पहले साइनाप्स के है उसे प्री साइनाप्टिक मेंब्रेन कहेंगे जो साइनाप्स में बाद वाली मेंब्रेन है उसे पोस्ट साइनाप्टिक मेंब्रेन कहेंगे और उनके बीच में प्रेजन्ट होगा साइनाप्टिक क्लेफ्ट क्या सिकल्ज हैं जिनमें नियूरो ट्रांस्मीटर्स प्रेजन्ट होते हैं जैसे हमने अभी अभी नाम सुना था किसके अंदर लोको मोशन वाले चाप्टर नियूरो ट्रांस्मीटर्स इधर आते हैं वह इन से बाइंड करते हैं और अगले वहां पर सिंगनल चला जाता है अब मैंने एक बात बोली बटा यह आपस में जुड़े हुए नहीं है इसलिए मुझे नियूरो प्रांस्मीटर की हेल्प लेनी पड़ी अगर ऐसा हो कि इन दोनों के बीच में जादा डिफरेंस हो ही ना यह दोनों के दोनों नियूरोन आपस में एक दूसरे से बिलकुल पास पास कनेक्टड हो फिर क्या होगा वो भी बता दो ऐसा रेरली होता है लेकिन ऐसा भी हमको ट्रांस्मीटर की जरूरत नहीं है जैसे एक्जोन में सिगनल गया था सेम इस मेंब्रेन के अक्रॉस भी सिगनल चला जाएगा फास्ट बलके मेरे को तो कोई नियूरो ट्रांस्मीटर नी निकलवाना पड़ा मेरा तो टाइम ही नहीं लगा ना वही जो एबी एबी में चे स्पेस में बीच में एक फ्लूइड फिल्ड स्पेस होता ही है जहां पर हमारे वेसिकल्स होते हैं जिन से नियूरो ट्रांस्मीटर निकलते हैं जो ट्रांस्मीशन में हेल्प करते हैं तो क्या होगा इंपल्स आया इंपल्स पूरा वो आपको मैंने पढ़ा दिया किस तरीक क्लिफ्ट में जाएंगे अपने स्पेसिफिक रिसेप्टर जो पोस्ट साइनेप्टिक मेंब्रेन पर प्रेजेंट हैं उनसे जाकर बाइंट करेंगे वो फिर से वही आयन चैनल्स को खोलेंगे और अगले निवही सेम एक्शन पोटेंचल जनरेट हो जाएगा जो अभी हमने पढ़ा था वो एक्शन पोटेंचल एकसाइटेटरी टाइप का भी हो सकता है inhibitory type का भी हो सकता है उसके अलावा कई बार अब तुमने कहा कि ठीक है आखरी neuron तो बताओ ये तो आप बोल रहे हो एक neuron, उसका दूसरा neuron मैं क्या बोल रहे हूँ मैं अभी बोल रहे हूँ ये एक neuron बेटा और दूसरा neuron इन दोनों के बीच का connection अरे हमको ये भी तो बताओ जहां पर बस खतम अगे कोई neuron है ही ने आगे मालनो मसल है खतम आखरी neuron है मालनो ये तो अगर आखरी neuron है आगे मसल है तो उसे हम कहते है ये कौन सा fiber है? motor fiber motor fiber है एक sensory fiber था एक motor fiber था भी तुमको बताया तो इसी लिए इसे motor end plate या फिर neuron और मसल के बीच का junction भी कहा जाता है neuromuscular junction भी कहा जाता है इसी के साथ आपका ये वाला part जो है खतम होता है अब इस chapter में सिर्फ और सिर्फ बचा आपका central nervous system यानि आपका brain brain के क्या-क्या part होते हैं वो क्या-क्या कर रही होते हैं और बस आपका reflex path पर reflex path पर तो दो मिनिट लगेगी उसके बाद आपका neural chapter जो है वो खतम हो जाएगा आई को, ear को उनको हटा दिया गया है इंसियाटिक के हिसाब से तो दो मिनिट का ब्रेक लेते हैं और इस चाप्टर का लास्ट पार्ट यानि brain स्टार्ट करते हैं Central Nervous System ठीक है बिंगो मेरे चानल के लाइव वाले पार्ट में जा बटा दाट वस लाइव क्लास ना बस एक मिनिट का ब्रेक हूं बस एक मिनिट का ब्रेक हूं बटादी एक मिनिट मेरे को हलका सबस्काला गला शांत करेंगा बिंगो ब्रेन याद नहीं हूता ब्रेन याद नहीं हूता है नहीं तो याद कैसे हूँ याद अबड़ा अब ही याद करा देगा मदा जी बहुत कंथूसिंग लगता है ब्रेम I understand, I understand darling, I understand I can, I can't feel you, I can't relate to you for sure पर रफ्लेक्स आर्क और रफ्लेक्स अक्षिन इस देर फर नीट एग्जाम और दिलेटेड जी दिलेटेड नहीं है जी करना है जी दो मिनट ही लगेगी जी कर लीजिये जी आये, मेरी स्माइल छी कितने गटिया लोगो यार तुम रोग पढ़ा रहे है जी तुमको और तुम कह रहे हो जी हमारी स्माइल गटिया जी वा मेरा लला, वाह चलो, Central Nervous system मेरी बिल्ली मुझे से में आउँ वाह अच्छा आजओ Central nervous system याद करना है brain याद करना है आजओ करा देंगे start करते हैं brain what is brain गुटनों में है brain Central information processing organ जो तुम्हारा centrally command देगा control करेगा simple सी बात है तुमको body का balance बनाना है तुमको अपना temperature तुमको अपनी hunger, thirst कुछ भी movement अपनी circadian rhythm circadian rhythm कौन से होते हैं 24 hours की rhythm उनको control करना है अपना behavior control करना है जो को तुम control नहीं कर पा रहे हो क्योंकि दिमाग नहीं है अपनी endocrine glands control करने हैं अपनी involuntary organs control करने हैं heart, lungs, kidney इन शौट रटो मत जो भी body में है सब को control करता है brain simple so brain is central information processing organ जो command और control system का part काम करता है अब याद करनी की जुरत ना पड़े इसके क्या क्या काम होते है तुमको पता है brain क्या करता है अब तुम्हारे पास नहीं है इसलिए तुम रिलेट नहीं कर पारें बट मेरे को देखके इमाजन कर लो मेरे पास बहुत जादा है तो मेरी voluntary movements मेरा body का balance वरना अब तक मैं ऐसे पड़ी होती लेट के ऐसे पड़ा रही होती हाँ guys thermoregulation hunger thirst circadian rhythms मेरे endocrine glands human behavior यह सब चीज़े कौन कंट्रोल करता है brain और अब यह भी आद करने की ज़रत पड़े तो थी है तुम पे सुनना अब ध्यान से तो what is brain brain is a site of processing हमारा देखना हमारा सुनना हमारी speech memory intelligence emotion thoughts यह सब ज्यानी चंद है यह हमारे option में कुछ आएगा नी question आएगा नी आ गया तो तुमको पता है अब करते हैं शुरू जहां से हमको करना चाहिए था brain किसके द्वारा protected होता है अब आपका जो brain है वो इस skull के द्वारा protected है आपका तो नहीं sorry my bad आपका तो पतेला के द्वारा protected है मैं अपने बारे इंबात कर लेती हूँ तो मेरा जो है वो skull के द्वारा protected है किसके अंदर present है हमारे पास ये है मेरा brain इसमें present है ऐसे तीन covering जिनका क्या-क्या नाम है इसे हम कहते हैं पाया matter ये layer कह रही है पागया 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 मेरको अंदर का matter पागया इसलिए सबसे अंदर की layer को कहा जाता है पाया matter ठीक है सबसे बाहर वाली layer बोली मैं तो matter से बड़ी दूर हूँ दूरा matter और बीच वाली का मन क्या करा अलगी नाम रखने का अपना अराक की I don't know रहा होगा इसका भी सबके अपने अपने reason रहते ही है इसका भी कुछ reason रहा होगा सबके अपनी अपनी जिंदगी है लेकिन ऐसे हमारे पास यहां पर होता है तो उपर तो क्या present है ये है हमारा skull skull के अंदर ये तीन layer present होती है जिने हम कहते है cranial meninges जो हमारे brain को protect करने का काम करती है ठीक है बटा तो brain is protected by skull जिसके अंदर present है cranial meninges जिसमें तीन चीज़ें हमारे पास हो गई सबसे बाहर, सबसे दूर dora matter जो अंदर के matter से बहुत दूर है जो अंदर के matter यानि brain tissue के contact में है उसको पा गया matter पाया matter और बीच की थिन सी अरा की brain अब तीन पार्ट के अंदर divided होता है कौन कौन से तीन पार्ट एक मेरे पास है four brain एक बीच वाला mid brain और एक last वाला hind brain तीन पार्ट में अपना brain जो है divided होता है four brain, mid brain, hind brain अब one by one करके तीनों पार्ट के बारे में पढ़ना शुरू करते है four brain ठीक है four brain के ये तीन पार्ट अपने पास होती है cerebrum diencephalon and olfactory lobes cerebrum cerebrum diencephalon and olfactory lobes अब सुनते जाना ध्यान से one by one करके हर चीज के बारे में बात करेंगे अब ये याद आटोमाटिकली हो जाएगा क्योंकि इसी के बारे में तुम्हेर को अप डीटेल में बात करनी है तो सबसे पहले आता है मेरे पास four brain क्या क्या है four brain के अंदर four brain के अंदर एक हो गया cerebrum आपने सुना है left brain, right brain सुना है की नहीं सुना है left brain, right brain और तुमने देखा है ऐसे गिचडू मिचडू, गिचडू मिचडू सा brain ऐसा सा brain देखा है left brain, right brain वो क्या है cerebrum ही है और अगर आप की drawing अच्छी हो जैसे मेरी अच्छी है तो आपको दिख रहा होगा ये क्या बन गया? एक हैमिस्फेर अरे पता बन गया? हैमिस्फेर क्या होता है? दुखी आतमा हो तो cerebral हैमिस्फेर हमारे पास cerebrum में present होती है दो cerebral हैमिस्फेर तो our cerebrum is the major part of human brain major part of human brain है Hemisphere से मिलकर बना है Cerebral Hemisphair बड़ी डीप बड़ी डीप बड़ी डीप तो है अपना ब्रेन भी इतना ही डीप है तो इनके बीच में भी present होती है deep cleft जो इसको दो पार्ट में actually divide करती है so this is the deep cleft जो longitudinal present है जो हमारे दोनों cerebrum को हमारे hemispheres को divide करने का काम कर रही है वावाव, very deep, very deep क्या आपस में ये बात नहीं करते अगर मालो इनको केला खाने का मन हो आपस में केले वेले नहीं खाते क्या खाते हैं ना इन दोनों के बीच में present होता है कुछ nerve fibers जो इन दोनों पार्ट को connect करने का काम करते हैं उसे हम कहते हैं corpus callosum केले को खाने के लिए आपस में एक दूसरे से समझने वाले समझेगे कौन सा केला तो खाने के लिए एक दूसरे तो खाने केलोसum तो केलोसum कि बीप तो बीप क्लाप अब देखो यार इस्से जादे मैं याद नी करा सकती है ठीक है यह हो डुटीफ डुटीफ मत लिखो थपड़ मार दूगी मैं लिख रही है डुटीफ और खुद का नाम है ब्लश्लेस मॉमी है खुद का अपने नाम रख रहा है ब्लश्लेस मॉमी नाम रख रहा है ब्लश्लेस मॉमी और डबल्यू टी एफ है हम वाह ठीक अच्छा ओके अब सुनना ध्यान से अब सेरीप्रल हेमिस्फेर जो हमारे पास यहां पर है इसके अंदर क्या प्रेजन्ट है आजो अब सुन लो जहां से यार क्या कर रहे हो यार क्यों इसमें प्रेजन्ट है एक बाहर का पॉर्ष्ण जिसे हम कहते हैं कोर्टेक्स मैंने आपको कहा था एक होता है कोर्टेक्स एक होता है मेडिवला जो बाहर का पॉर्ष्ण होता है इ अब क्या हुआ यहां पर इस तरीके से इनके बाहर ऐसे covering जो बनारा portion है बाहर that is termed as cerebral cortex क्या कहते हैं उन्हें cerebral cortex यह जो ऐसे prominent fold है ना तो this cerebral cortex is thrown into prominent folds अब अगर आपने एक बात सुनी हो ऐसे तो तुम एक बार खुद सोच के देखो कि कुछ लड़के 6-6 foot के होते हैं हम ठेरे विचारे 5-2 उनको दिमाग इतना सवर बड़ा but does that guarantee कि वो जादा intelligent होगा और मैं कम intelligent होगी क्या ऐसा होता है तुम मेरे को एक बार खुद बताओ किसी का दिमाग इतना बड़ा है कि इतना बड़ा है तो क्या उसके कोई guarantee है कि वह जादे intelligent होगा मैं कम intelligent तो किसके ओपर सेरीब्रल कॉर्टेक्स के दुवारा इसका मतलब सेरीब्रल कॉर्टेक्स कुछ तो इससे रिप्रल कॉर्टेक्स में ऐसी चीज़ है जो बहुत important दिमाग में रोल प्ले कर रही है है ना तो याद करने के लिए बता रही हूँ बस तो अपने पास यहाँ पर cerebral cortex के अंदर ही क्या present है बहुत सारी चीजें present है बहुत सारे ऐसे एरियाज अपने पास present है तो अगर एक बात बताओ जहाँ पे इतनी जादा pigmentation सी होगी वो जगे काली बनेगी थोड़ी सी और जहाँ पे थोड़ी pigmentation अपने पास इतनी सारी चीजें नहीं है वो थोड़ी कम अपने पास बनेगी तो हमारी आपने देखा कि हमारे जो neurons होते हैं उनमें होती है cell body और होता है exon अभी आपने देखा तो इस तरीके से कुछ अपने पास यहाँ पर चीजें present होती है neuron की जो cell bodies है वो cerebral cortex के अंदर जादा देखने को मिलती है जिसकी वज़े से यहाँ gray gray color हो जाता है जिसे हम gray matter के नाम से जानते हैं जबकि यहाँ पर area जो है यह थोड़ा light रहता है तो उसे हम white matter के नाम से भी जानते हैं यह चीज अपने पास हो गई ठीक है तो cerebral cortex अब मैंने आपको क्या बोला मैंने आपको अभी तक यह बताया कि हमारा जो main part है cerebral है, दो parts में divided है बीच में corpus callosum deep cleft की help से यह आपस में divided हैं, जुड़े हुए हैं इधर है cerebral cortex, जिसमें ऐसे folding हैं, इस folding में अपनी cell body जादा होती हैं वो grey color का अपने पास होगा तो grey matter हम उसको कहेंगे यहां motor areas भी हैं यहां sensory areas भी हैं यानि कोई motor signal आना है in body से, कोई signal system आना है अपने पास वो सारे के सारे areas यहीं होते हैं, in fact यहां पे कुछ ऐसे areas भी होते हैं, जो ना motor हैं, ना sensory हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, association area कहते हैं, तो यह तो बड़ा complicated सी बात हो गई जो ना motor ना sensory तो सबसे ज़्यादा difficult चीज लाइफ में क्या है एक तो communicate कर पाना, और एक memory, यही सबसे important चीज़े हैं, इसका मतलब यह association area ही हमारे intersensory association बनवाते हैं, हमारी memory को, हमारी communication को control करते हैं तो मैंने आपको क्या बोला, मैं last time बोल रही हूँ, इसके बाद मैं अब सरीब्रम नहीं बोलूँगी मैंने आपको पढ़ाना start करा four brain, जिसमें मैंने कहा तीन पार्ट हमारे पास present होते हैं, सबसे पहले मेरे पास क्या है, सरीब्रम सरीब्रम के अंदर क्या present है यह बीच में deep cleft, जो इसको ऐसे दो पार्ट के अंदर दो hemisphere में divide कर रही है यह आपस में corpus callosum की help से जुड़े होते हैं यहाँ पर यह जो ऐसे folded वाला area है, यह cerebral cortex के नाम से जाना जाता है इसी जगहे पर ऐसे cell body होती हैं, और cell body होने की वज़े से यहाँ पर dark dark color बन जाता है इसी लिए हम इसे grey matter कहते हैं और अंदर वाले पार्ट को हम white matter के नाम से जानते हैं अब इस area में motor areas भी हैं, इसी में कुछ sensory areas भी हैं और इसी में कुछ ऐसे areas भी हैं, जो ना motor है ना sensory हैं, उन्हें हम association area कहते हैं यानि अभी मैंने तुमको बोला था मेरी memory किस से decided होगी इसी से decided होगी, मेरी communication कैसी है, इसी से decided होगी, तो यह जो association areas हैं, यह कुछ complicated functions perform करने का काम करते हैं, और बाकी आपको पता ही है, यहाँ पर माईरी निशीत से चीज़ें covered होती हैं, इसी लिए बीच में, जो cerebral hemisphere के अंदर, जो matter अपने पास है this is termed as white matter I hope यहाँ तक सारी चीज़े समझ में आ गई होगी हांजी, clear बिटा एक बर बता दो, सबको clear बिल्कुल मैंने याद कराने की कोशिश करी, हो गया छीक है, इसके बाद आता है, आगे आगे बढ़ते हैं, दूसरा पार्ट है diencephalon, जिसके तीन पार्ट होती है एक वर्ड याद रखो, थेलमस थेलमस के उपर इपी थेलमस, थेलमस के नीचे, हाइपो थेलमस चीक है, क्या मैंने कहा, सबसे पहले, आप ये चाटना, दिमाग में बठा लेना बस, तुमको ब्रेन के सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, अब तुमको मैंने ये तो धंग से याद करा दिया, अब मैं डाइन से पहलाँ बता रही हूँ, जिसमें एक वर्ड आपको याद रखना है थेलमस थेलमस के उपर, एपी थेलमस और थेलमस के नीचे, हाइपो थेलमस अब एपी थेलमस के बारे में एपी थेलमस के बारे में एपी थेलमस के बारे में ने कोई बाती नी कर रखी, डारेक्ट किसके बारे में बात करी है, थेलमस और हाइपो थेलमस के बारे में और थेलमस का भी कुछ बात नी करी, उसने क्या कहा है कि अभी अभी आपने ये जो तो चाहिब पढ़ा है निषी में आपकी थोड़ी लूँगा तो यह कुछ नहीं करता है यह बस कोड़िनेट करने में help करता है that's all about the thalamus तो thalamus क्या हो गया मेरे पास this cerebral wrap surrounded कुछ नहीं करता बस coordination motor और sensory signal में बनाने में help करता है क्या सबी लोगों को समझ में आ गया last but not the least अब बचा अपना hypothalamus क्या बचा मेरे पास यहां पर अब बचा अपने पास hypothalamus तो क्या होगा hypothalamus यानि thalamus के base पर present होगा hypo यानि नीचे तो thalamus के नीचे present है hypothalamus इसके पास क्या होता है इसके पास कुछ centers होते हैं अब कौन से center मैंने अभी अभी तुमको याद कराया कि हमारा cortex memory को control कर रहा है communication को control कर रहा है अरे अब मैं जब से मेरी memory और मेरा communication यही दो चीजें तो हैं जो जब से तुमको पढ़ाई जा रही है लेकिन अगर आपने बार-बार देखा हो मैं यहाँ पे बार-बार AC करती हूँ बार-बार मैं पानी पीती हूँ है ना मेरे को भूक लगती है इसका मतलब memory communication के just नीचे ही कुछ तो मेरा brain का ऐसा part है जो मेरे को body temperature को regulate करने का signal भेजता है जो मेरे को eating का अर्ज लाता है और मेरे को drinking का signal कहता है कि अब पानी पीने का समय हो गया ठिक है तो यह हो गया अपने पास hypothalamus समझ गए बात उसके अलावा अभी जब हम chemical coordination chapter पढ़ेंगे उसमें हम देखेंगे hypothalamus में कुछ ऐसे cells होंगे जिने हम कहते हैं neurosecretory cells जो secretions करेंगे तुमने कभी सुना है कि neurons secretion कर रहे हैं कभी नी सुना लेकिन इस hypothalamus में हो तो अभी नेक्स चप्टर में हम डीटेल में पढ़ेंगे इसमें होते हैं secretory cells जो secretion करते हैं और secretion किसका करते होंगे hormones का करते होंगे तो ये हो गया अपना hypothalamus तो hypothalamus hypothalamus के base पे अभी मैंने तुमको पढ़ाया memory, communication करी उसके अलावा मेरे को temperature कंट्रोल करना है अपना पानी पीना है खाना खाना है उनको कंट्रोल कौन कर रहा है मेरा hypothalamus उसके अलावा इसमें कुछ neurosecretory cells भी present होते है ठीक्या बटा अब ये जो hypothalamus था hypothalamus था और four brain था तो ये था हमारा four brain इसके बाद last क्या मैं पढ़ाऊंगी hind brain उनके बीच में present होता है कौन? mid brain उनके बीच में कौन present होगा तो उनके बीच में हमारे पास present होगा उनके mid में present होगा mid brain ठीक है? तो thalamus, hypothalamus यानि four brain और last में hind brain उनके बीच में present होता है mid brain mid में नाम ही बोल रहा है mid ठीक है अच्छा mid brain में एक canal होती है क्या होती है canal होती है जिसे हम डक्त का ही नाम देंगे लेकिन हमारे brain में है तो brain के लिए cerebral word यूज़ किया जाता है तो इस canal को कहा जाता है cerebral equate duct उसके अलावा इसके dorsal पार्ट में चार ऐसे swelling होती है जिने हम कहते हैं चार है तो quadri और वो एकदम jam जैसा structure है तो corpus, sorry corpora quadri gem इना that's all about the mid brain तो मैंने क्या कहा mid brain के अंदर present है हमारे वो poor brain और hind brain के बीच में है इसमें से एक तो canal pass करती है तो cerebral aqueduct और चार swelling हैं हम कहेंगे corpora quadri gem इना ठीक है इसके अलावा last बचा हमारा hind brain hind brain का मतलब जो last में अपने पास है इसमें ये है एक pons और एक मैं कल से आपको पढ़ाई जा रही हूँ सारे चाप्टर में medula है ना तो एक क्या हो गया pons एक हो गया medula oblongata ये बोला अच्छा क्या हो गया मैं आखरी पाट हूँ मैं भी cerebrum बनाऊँगा four brain के पास था cerebrum तो तो हमने कहा भाई वो तो four brain ने अल्रेड़ी ले लिया तो कुछ अलग बनवा ना बोला मैं भी बनवाँगा ऐसे गुजड़ु मुजड़ु मारके तो हमने कहा देख cerebrum तो four brain ने ले लिया तो कुछ इन्ना या बनवा घंटा और मन मन में करें घंटा लेगा तू cerebrum cerebrum इतना सारे तो काम cerebrum करता है तू घंटा लेगा cerebrum तो मैंने कहा अच्छा ले गंटा बजा ले तू cerebrum इसको मैंने दे लिया ले बजा ले गंटा बजा ले बजा ले बजा ले बजा ले बजा ले तो एक convulated सा surface होता है और जहां पे भी ऐसे होगा वो additional space ही करवाता है कल भी बताया था surface पेसेरिया वगरा उन चीज़ों कोई बढ़ाने का काम करता है तो यह कुछ नहीं करता neurons के लिए additional space देता है ऐसे अलग सा निकला होता है उसाइड में साइड में उसके अलावा पॉंस पॉंस में क्या होते हैं fibers प्रेजेंट होते हैं ब्रेन के अलग अलग पार्ट को connect करते हैं मेडूला किस से connected होगी नीचे spinal cord से connected होगी यहाँ पर जो जो चाप्टर मैंने पढ़ाए डाइजेशन नहीं पढ़ाया लेकिन डाइजेशन चाप्टर gastric secretion उसको कंट्रोल करेगा मैंने respiration पढ़ाया respiration को कंट्रोल करेगा मैंने circulation पढ़ाया cardiovascular reflexus को कंट्रोल करेगा मुझे याद ना कराना पड़े मैंने जो chapter 3 अपनी human physiology में पढ़ाई हैं मैंने कहा था हर जगे medulla, medulla, medulla तो hind brain के 3 पार्ट है pons यह तो कुछ नहीं कर रहा हर जगे पर connect करने का काम कर रहा है ठीक है medulla, medulla के नीचे spinal cord spinal cord तो जो 3 chapter हमने पढ़े वो 3 chapter को कराने का काम कर रही है और बीच में अलग से निकली हुई है cerebellum तो अगर हम इसका diagram यहाँ पर देखें अपनी NCERT का क्या मैंने यहाँ diagram ले रखा है हाँ यह रहा तो अगर आप यहाँ ध्यान से देखो तो देखो यह cerebellum इधर अलग निकला हुआ है इधर क्या है spinal cord यह क्या है medulla oblongata और यह क्या है pons तो अगर मैं brain की stem देखू तो यह दिखरी है मुझे क्या cerebellum उसका पार्ट है cerebellum brain stem का पार्ट नहीं होता है ठीक है तो brain stem mid brain pons और medulla oblongata से मिलकर बनी होती है क्यों? क्योंकि cerebellum तो इधर साइड में निकला हुआ है यही वो पार्ट है जो brain और spinal cord के बीच में connection बनवाने में help करता है last but not the least एक बहुत प्यारा सा इसके अंदर system बचा जिस system को हम क्या कहते है उसे हम कहते है limbic log या फिर limbic system ठीक है क्या होता है हमारे पास जो cerebral hemisphere था जो हमारा main काम कर रहा था memory का communication का तो cerebral hemisphere के inner parts plus कुछ deep structure कुछ deep structure वो मिलकर बनाते हैं limbic log उन deep structure का नाम क्या है एक का नाम है amigdella और एक है hippo hippocampus तो ये थोड़ा सा अलग सा चीज है जो आपको हलल का सा याद करना पड़ेगा cerebral hemisphere के इनर पार्ट प्लस कुछ associated deep structures जैसे की amigdella and hippo campus ये deep structure है क्योंकि इनका काम बड़ा deep है what is deep काम in our life our sexual behavior very deep even we cannot understand our emotional reactions हमारी excitement हमारी motivation हमारा pleasure हमारा किसी के लिए बदला rage ये बहुत deep काम है इसी लिए मैंने कहा था cerebral hemisphere के deep part inner part प्लस कुछ deep structure amigdella and hippo campus बनाते हैं limbic lobe hippo यहाँ baby है तो hippo एक और आया वो बुला मेरे साथ आजाओ मिलके deep काम करते है sexual behavior excitement pleasure rage motivation तो ये हो गया अपना पूरा का पूरा brain खतम इसके बाद एक last topic बचता है and that is termed as reflex action and reflex arc सुनना मेरी बात ध्यान से मेरे को यहाँ पर कोई गरम चीज है जैसी मेरा गरम पर हाथ लगा क्या मेरे पास इतना time है कि मैंने पहले यहाँ गरम पर हाथ लगाया फिर मेरा यहाँ signal जाएगा फिर वो spinal cord के पास जाएगा फिर वो brain के पास जाएगा फिर brain सोचेगा ओ गरम चीज पर हाथ रखा छीक है छीक है एक कामकर हाथ को हटाने के लिए बोड़ फिर वापस signal आएगा आएगा इतने में मेरा हाथ का राम नाम सत्य हो चुका होगा सोचो इतने में मेरा हाथ का राम नाम सत्य हो चुका होगा डू आ हाव इतना टाइम कि मैं इतनी देर तक वेट करती रहूं नई नई तो मुझे क्या करना पड़ेगा कभी भी हम किसी hot चीज़ को कभी हम किसी pointed चीज़ को किसी scary animal को देख लेते हैं हमको फटा फट से withdrawal करना पड़ेगा तो इसलिए मेरे पास इतना time नहीं है कि मैं brain तक अपने पास यहाँ पर signal लेकर जाओ क्या होगा मेरे यहाँ पर मेरे को गरम चीज़ पर हाथ लगा एक यहाँ पर भाईया ने उस signal को receive किया इस receptor ने receive किया अच्छा गरम लगा अब क्या भागेगा यहाँ से efferent neuron भागेगा brain के पास कौन लेकर जाता था efferent लेकर जाता था वहाँ से वापस कौन आता था efferent आता था ठीक है तो efferent neuron लेकर जाएगा कहां लेकर जाएगा हमारे signal को लेकर जाएगा dorsal nerve root के थू central nervous system के पास लेकिन क्या वो दिमाग तक जाएगा नहीं spinal cord बोली मेरी बारे में तो किसी ने discussion ही नहीं करी मैं भी तो central nervous system का पार्ट हूँ तो central nervous system में spinal cord ने कहा ठीक है मैं ही decision ले देती हूँ यह decision लेगी और यही brain तक आपको भेजने की जुरत नहीं है बाद में brain को बता देना क्या हुआ तुम्हारे साथ एक काम करो फटा फट से एक different neuron भीजो यहाँ पर एक effector पड़ा है उसने effect लिया वो excite हुआ उसने फटा फट से वापस signal भीजा किस के थूँ sensory neuron के थूँ और कहा फटा फट से हाथ हटा ले इसे हम क्या कहते है reflex arc कहते है जैसे मैंने अभी तुमको क्या बोला था मैंने अभी तुमको बोला था कि हम check करते हैं बटा इस से मैंने अभी तुमको दिखाया था ना कि हम ऐसे check करते हैं तो हम यहाँ पे ऐसे यह जो है ना पैर इस पे ऐसे मारते हैं यहाँ पे उससे ना पैर ऐसे मूँ करते हैं ऐसे that is nothing बटर reflex arc जिसे हम कहते हैं जर्क नी जर्क तो इस तरीके का डायग्राम NCRT अपना यहाँ पर बनाती है कि जैसे ही stimulus लगा देखो ऐसा ही तो हैमर मारा इन्होंने मैंने तुमको रियल लाइफ में दिखा दिया ऐसा ही तो हैमर मार रखा है इन्होंने stimulus लगा यहाँ पर एक ने receive करा efferent pathway गया dorsal के थू यहाँ तक अपना signal गया वहाँ से वापस आया efferent pathway के थू motor end plate में effector और फटा फट से response शोग हो गया topic deleted हो नहीं हो I don't care खतम मैंने कर दिया ठीक है इसी के साथ आपका ये वाला जो portion है वो खतम होता है ये वाला जो chapter है वो खतम होता है I hope सबी लोगों को ये chapter जो है वो समझ में आ गया होगा ठीक है ये है वो hammer और इससे हम वो देखते हैं planter reflex planter reflex में ऐसे pair लेके और ऐसे की आ जाता है तो जैसे ही आप करोगे न तो this thumb moves उस thumb से हम बता सकते हैं thumb ऐसे की तरफ मोग किया उसे हम बता देंगे कहां उसको चोट लगी होगी brain में कहां पे हुआ होगा जब आओगे तुम MBBS में final layer में तब तुम को पता चलेगा must है चलो eye और ear बटा नहीं है syllabus में eye और ear syllabus से हटा दिया गया है इसके बाद एक last chapter अपने बास बचता है बटा जी चलो break लेते हैं 10 minute का अभी बजे है 7 बज के 58 minute 7.58 हुए है हम लेते है 8.10 तक break एक्जाटली 10 minute में सभी लोग मेरको इधर में लेंगे 20 का देदो नहीं 20 minute break मैंने का ना तुम ले लो break पीछे पीछे आते रहना मैं पढ़ाती जाओ मैं 10 minute का यह पुए है मोल बाव चल रहा है इधर नहीं नहीं 10 नहीं 10 नहीं मडम 20 बीस 20 मडम 20 अब बखलो लो 8 बच के 10 minute पा इधर ही मिलोग मेरको सारे नहीं मिले तो फोड़ दूँगे सर तुमारा अभ़ एपर बॉप जस्वित झाल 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 tomorrow I'm going home yeah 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 after last time I went home Diwali Diwali when diwali was it? November November 30thever डिसम्बर जैन्वरी पेब मार्च पांच महीने के बाद घर जाओंगी भई पांच महीने के बाद पांच महीने से घर नहीं गई मैं चलो स्टार्ट करें चार तॉपिक पने बाद बक्याओंρέ करते हैं छार्ड़ काज़ें मुअ चाप्डर को फड़ा क्ई मीप다가 जवले के हरे- wrapped पैंक्रियास तेपन कर्णे क्तर है इंस्टेग्राम थोड़ी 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 है इंस्ट चलो, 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 चले, चलो, अच्छा, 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 पैंक्रियास के बारे में बात करेंगे, फिर करेंगे एड्रीनल ग्लांड के बारे में, पैंक्रियास एक कॉम्पोजट ग्लांड है, जैसा कि मैंने यहां पर जब चाप्टर शुरू करा, तो मैंने कहा, इस chapter के अंदर ये जो glance है, ये glance है ductless glance. यानि इन glance में ducts present नहीं होती. इनका जो भे समान है वो blood में बह कर जाता है. लेकिन कुछ glance ऐसे होते हैं जिनके पास ducts present होती है. जब आप structural organization वाला chapter पढ़ेंगे, वहाँ पढ़ेंगे glance के बारे में. तो दो तरीके की चीज़े होती हैं, एक होते हैं exocrine glands और एक होते हैं endocrine glands. endocrine glands के पास ducts present नहीं होती, इसलिए मैंने इस chapter का नाम endocrine system भी कहा था. exocrine के पास ducts present होती हैं, ठीक है? और pencreas एक composite hormone है, sorry composite gland है, जो endocrine भी है, exocrine भी है. अब इस chapter में मेरे को कोई मतलब नहीं है, ठीक है? इस chapter में मेरे को कोई मतलब नहीं है. किस से? exocrine से. मेरे को endocrine से मतलब है. तो बात कर लेती हैं endocrine pancreas के बारे में. तो endocrine जो यह है, ऐसा होता है, पत्ते जैसा सा अपना pancreas. pancreas के अंदर जितना भी tissue है, उसमें सिर्फ एक से दो परसंट tissue बनाया जाता है, किसके दोरा? आइलेट्स ओफ लेंगर हैंस के दोरा. किसके दोरा? आइलेट्स ओफ लेंगर हैंस के दोरा. और यह पता है कितने होता है? 1 to 2 million. 1 to 2 million, 1 to 2% ही बना रहे हैं. 1 to 2 million, आइलेट्स ओफ लेंगर हैंस, pancreas का सिर्फ 1 to 2% तिशू ही बना रहे हैं. 1 to 1 to, याद रखना? और इसमें 2 टाइप के सेल्स हैं. कौन-कौन से? एक मेरे पास हैं, अलफा सेल्स, और एक मेरे पास हैं, बीटा सेल्स. अलफा मेल नहीं, अलफा सेल्स, अलफा सेल्स ग्लूका गन बनाते हैं, और ये बनाते हैं, इंस्यूलन. क्या बनाते हैं? इंस्यूलन बनाते हैं. बीटा सेल्स बनाते हैं, इंस्यूलन. अलफा सेल्स बनाते हैं, ग्लूका गन. तो alpha male के पास gun होती है हमेशा, तो glucose की gun, उनके पास glucagon और beta cell के पास insulin, अब glucagon के बारे में बात कर लेते हैं, सबसे पहले glucagon क्या होता है, एक peptide hormone होता है, ग्लुका गन नाम कह रहा है ग्लुकोज की गन तो यह एक हाईपर ग्लाइसेमिक हॉर्मॉन है यानि एक तरीके से ग्लुकोज को बढ़वाने का काम करेगा और बढ़वाना कहां ब्लड में अभी जैसे कैल्शिम बढ़वाया था हाईपर कैल्सेमिक हॉर्मॉन में ने कहा था वो कहां बढ़वा रहा था कैल्शम को वो बढ़वा रहा था ब्लेड में इसी तरीके से ग्लुकागन भी एक हाईपर ग्लाइसमिक हर्मोन है जो क्या कर रहा है ग्लुकोज के लेवल को बढ़वा रहा है कहां ब्लेड में इसके अलावा ये liver cells में, liver के लिए हम word use करते है हिपाटो, तो liver में भी बहुत सारे cell हुतनी है, जिने हम कहते है हिपाटोसाइट्स, उनके उपर भी काम करता है, अब कुछ process है, जैसे कि number one, मेरे पास यहाँ पर क्या है, glycogenolysis, इस word को तोड़ते जाना, glycogenlysis मतलब breakdown, तो हम क्या करने वाले हैं, glycogen का breakdown करने वाले हैं, आप सबको पता है, आपकी body में glucose, glycogen की form में stored होता है, अगर आपको जादा glucose body में चाहिए, तो इस glycogen का breakdown करवा लेना, और glucose बनवा लेना, तो ये क्या करवाएगा, ग्लूकागन चाहता है, जादा glucose हो body में, तो वो glycogenolysis करवाएगा, वर्ड से समझते जाना, बिल्कुल ईजिली चीजे समझ में आ जाएंगी, उसके अलावा, एक प्रोसेस होती है, ग्लूको नियो जेनेसिस, ग्लूको का मतलब glucose, नियो मिन्स नियो और जेनेसिस मतलब जेनेरेट करना, नाम ही बोल रहा है, ये नए ग्लूकोज को जेनेरेट करवाएगा, खतम बात, तो इसका मतलब ग्लूकागन क्या होता है, एक पेप्टाइड होर्मोन होता है, जो ब्लड में glucose के लेवल को बढ़वाता है, हाइपर ग्लाइसमिक होर्मोन होता है, कैसे ग्लाइकोजन को तुड़वा कर, नए ग्लूकोज को बनवा कर, नाम ही बता रहा है, उसके अलावा, उसको ब्लड में बढ़वाना है, तो सेल के अप्टेक को उसे घटवाना पड़ेगा, अगर मैं चाहती हूँ कि मेरा ब्लड और ये थे मेरे सेल, मैं चाहती हूँ मेरे ब्लड के अंदर ग्लूकोज जादा रहे, तो मेरे को ऐसा करना पड़ेगा, कि कहीं सेल ना उठा ले, blood क्या करता था blood समान को इदर से उधर इदर से उधर लेकर जाता है इदर से उधर लेकर जाता है तो हम क्या चाहेंगे cell इसका आप टेक ना करे ताकि वो glucose blood में ही जौदा रह जाए तो ये काम मेरे पास किसका हो गया glukagun کا हो गया इसके बाद दूसरा आता है insulin जो किसके द्वारा बनाये जाता है कौन से cells के द्वारा फटा फट बता दो मेरे को insulin कौन से cell के द्वारा बनाये जाता है beta cells के द्वारा ठीक है तो beta cells अपने पास यहाँ पर insulin क्या करता है यह glucose के homeostasis को maintain करने में help करता है homeostasis का मतलब एक तरीके से अपना जो balance है उसको maintain अपने पास यहाँ पर रखेगा यह क्या करता है उसका just ultra का cellular glucose को के uptake को यह बढ़वा देगा यह भी hepatocytes पे काम करेगा और blood के glucose level को घटवा देगा जो glucose गन ने किया उसका just opposite काम इसने किया वो hyperglycemia करवा रहा था यह hypoglycemia करवाएगा यानि यह glucose को वापस से glycogen में convert करवा देगा जिस process को कहा जाता है glycogenesis नाम से तोड़के देखो glycogen का genesis हतम बात आगई बात समझ में glycogen glucose की गन तड़क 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 बढ़वाए जारी थी बढ़वाए जारी थी यह उसका just opposite तो हमारी blood के अंदर जैसे calcium को maintain करने के लिए थाइरोइड पैरा थाइरोइड थे ऐसे ही glucose को maintain करने के लिए insulin and glycogen present होते हैं ठीक है और कुछ ऐसे लोग जैसे अपने पास ये सेल है ये क्या है मेरा सेल सेल के ऊपर ना ऐसे रिसेप्टर होते हैं मैं थोड़ा सा INCIARTE के बाहर यह बात बता रही हूं वैसे जनरल नॉलेज होए क्योंकि डायबेटीज हम बहुत सुनते हैं अपनी लाइफ में तो हमारे ँरू क्या करते हैं उतना मीठा खटे रहते हैं खाते रहते हैं जिसक्या थिर्यPerfect के इंसूलिन खरॉप होए बर जडिया तो उसकी वज़ेशे क्या होता है अब ग्लुकोज को उठा नहीं पा आप ग्लुकोज अगर उठ नहीं पा रहा सेल के दौरा तो फिर वो बॉडी में बहुत ज़ादा बढ़ जाएगा यूरीन से भी बाहर निकल रहा होगा तो ऐसे लोगों को डाइबिटीज हो जाता है और इन लोगों का ग्लाइको सूरिया होता है इसी तरीके से अब सेल अगर ग्लुकोज को नहीं उठवा पा रहे सेल किसको नहीं उठवा पारे ग्लुकोज को नहीं उठा पारे अब सेल को जिन्दा रहने के लिए खाना तो चाहिए तो सेल अब फैट को यूज करेंगे और फैट को तोड़के अपने आपको जिन्दा रखेंगे और जब भी फैट तूटते हैं तो ketone bodies बनती है, क्या बनती है, ketone bodies तो ऐसे इंसान में glucose use ही नहीं हो पा रहा, तो इतना भरा पड़ा है उसके शरीर में, urine से भी निकल रहा है, इसलिए ऐसे इंसान में आपको glycosuria देखने को मिलेगा, यूरिया मतलब urine और उसमें glycos, glucose और साथ में, क्योंकि जिन्दा रहना है सेल को, तो वो fat को तोड़ रही है, तो fat के टूटने पर बनती है, ketone bodies, तो इतनी ketone bodies इनके शरीर में होंगी, कि ketone नूरिया भी आपको दिखने को मिलेगा, इनहें हम कहते हैं, diabetes, mellitus, ऐसे लोगों को बाहर से insulin देना पड़ता है, इन ऐसे लोगों को क्या करना पड़ता है, हमें बाहर से insulin देना पड़ता है, I hope सभी students को सारी की सारी जितनी भी बाते हैं, वो समझ में आ गई होंगी, इसी के साथ आपका जो pancreas है, वो खतम होता है, last but not the least, is the adrenal gland, जैसा कि मैंने आपको बोला, हमारी kidney के उपर बैठा होता है, कौन? हमारी kidney पर बैठा होता है, adrenal gland, तो ये क्या था? adrenal gland, ओके जी, adrenal gland, दो एक पेर होता है, एक-एक kidney पर, एक-एक kidney पर, kidney के anterior part के उपर ये बैठा हुआ है, अब मैंने आपको एक बात बोली थी, दो portion होते हैं, हर जगे में बोलती आ रही outer cortex, inner medulla, मैं बार-बार ये word बोलती हूँ, कल जो chapters पढ़ा रही थी, उनमें भी बोल रही थी, over ही पढ़ाओंगी, वहाँ पे भी बोल रही होंगी, इसी तरीके से, अपना adrenal gland भी, दो parts में divided होता है, outer cortex, तो उसे हम क्या कहते हैं, adrenal cortex और inner medulla, उसे हम कहते हैं, adrenal medulla, तो हमारा adrenal gland भी, इसी तरीके से, दो parts में divided होता है, ओके जी, अब ये करता क्या क्या आपने पास है, तो one by one करके बात कर लेते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं, adrenal cortex के बारे में, किसके बारे में, adrenal cortex के बारे में, ओके, अब हमारा, जो adrenal cortex है, वो क्या करता है, तीन लेयर्स में डिवाइड़ होता है क्या क्या एक है सबसे बाहर वाली अब ये ऐसे globular सा structure बन रहा है तो adrenal cortex की सबसे बाहर वाली लेयर उसे हम क्या कहते होंगे एक ऐसा जोन जो गोल गोल सा है जोना गलॉमी रूलोसा ठीक है अंदर वाला जोना रेटी क्यूलारिस और उनके बीच में फसा है जोना फैस्की क्यूलेटा तो adrenal cortex के तीन पाट होती है बाहर एकदम adrenal cortex भार वाला पाट है उसका भी सबसे बाहर वाला पाट जोना गलॉमी रूलोसा बीच में फसा है जोना फैस्की क्यूलेटा अंब उसके अंदर फसा है जोना रेटी क्यूलारिस adrenal cortex बहुत सारे hormones release करता है जिसमेह से हम उन्हें क्या कहते हैं हम उन्हें कहते हैं cortex से corticoids cortex से corticoids तो ये क्या अपने पास produce करता है corticoids नामक hormone produce करता है आपने दो चीज़े सुनी हुँगी क्या क्या एक आपने सुना होगा glucocorticoids और एक आपने सुना होगा mineralocorticoids क्या आपने ये दूनों वर्ड सुने glucocorticoids and mineralocorticoids तो ये दो तरीके के hormones release करता है glucocorticoids mineralocorticoids glucocorticoid सबसे सबसे main glucocorticoid हमारी बॉड़ी में कौन सा है cortisol mineralocorticoid सबसे main हमारी बॉड़ी में कौन सा है eldosterone तो अब mineralocorticoid और glucose ग्लूको यानि glucose ग्लूको यानि glucose तो ग्लूकोज वगेरा का यानि कार्बो हाइड्रेट वगेरा का metabolism ये कंट्रोल करेगा mineralocorticoid यानि minerals क्या होते हैं water electrolyte उनको कंट्रोल कौन कर रहे होंगे mineralocorticoids कंट्रोल कर रहे होंगे तो क्या-क्या मेरे पास यहां ग्लूको नियो जैनेसिस कर आते हैं यानि नए ग्लूकोज क्या कर रहे होंगे ग्लूको नियो जैनेसिस कराते हैं यानि नए ग्लूकोज का जैनेसिस कराते हैं एक तो नया ग्लूकोज मैंने बनवा लिया उसके अलावा जो हमारे fat हैं और protein हैं उनको भी कहा तुम भी तूटो और तूट कर ग्लूकोज बनाओ तो साथ में यह लाइपोलाइसिस fats की टूटने को lipids लिपिट्स के टूटने को like Olysis कहा जाएगा और protein को proteolysis कहा जाएगा तो glucocorticoids नाम ही कह रहा है they want to increase glucose glucose कैसे increase करें नया glucose बन वा के fat को भी कह तूट तू भी क्लूकोज बनाओ प्रोटीन को भी कह, तू भी तूट, तू भी अपने पास glucose बनना, and साथ में cell को बोलो, तू uptake मत कर, जहां जहां मुझे किसी चीज को बढ़वाना होता है, जैसे अभी मैंने पहले भी दिखा था, वहीं वहीं पर cellular uptake मुझे बंद करना पड़ेगा, amino acids का utilization, cellular uptake ये बंद करा देते हैं, ठीक है, ठीक है, ये हो गया अपने पास glucose, और जैसा कि मैंने आपको कहा, कॉर्टी सॉल, एक सबसे important glucose, कॉर्टी कॉइड होता है, जो हमारे central cardiovascular system, हमारे heart को, हमारे kidney के function को, उनको भी maintain करने में help करता है, क्योंकि मेरे को ग्लुकोज से, एक ही cholesterol याद आता है, और cholesterol से मेरे को heart याद आता है, या kidney, या तो kidney से उस cholesterol को भार में एक दो, या फिर heart में वो damage करेगा, तो cortisol, डो जीजो को control और कर रहा है kidney को, साथ में अपने CVS को, और क्या क्या करते हैं, ये कुछ anti-inflammatory reactions भी करते हैं, हमारे immune response में भी participate करते हैं, ये इनके additional functions हैं, उसके लावा RBC का production भी करा देते हैं, on the other hand, eldosterone क्या करता है, वो sodium और water, यानि अपने electrolytes और water वगेरा को control करने का काम करेगा, इसके लिए तो बिटा हमने एक ही chapter पढ़ा है, excretion, तो eldosterone renal tubule पर काम करता है, वहाँ पर sodium का water का reabsorption कराता है, potassium का, phosphate का secretion कराता है, यानि ये हमारी body में osmotic pressure, body fluid balance, electrolytes, BP, इन सब चीजों को maintain करने में help करता है, simple, skull kidney का अपना पास imagine करके देख लीजिए, तो मैंने क्या क्या बोला, एक बर फिर से हम revise कर लेते हैं, मैंने यही थोड़ा difficult part है, adrenal cortex का, उसके बाद कुछ नहीं बचा, medulla में जादा कुछ नहीं है, मैंने क्या कहा, हमारा जो adrenal cortex है, पहली बात तो मैं उसको तीन पार्ट में divide कर सकती हूँ, जोना glomerulasa, जोना pisciculata और एक जोना reticularis, यह क्या करते हैं, दो टाइप यह corticoids produce करते हैं, corticoids दो हमारे पास हो सकते हैं, glucocorticoids, mineralocorticoids, glucose यानि glucose तो gluconeogenesis, lipolysis, proteolysis, बाकी सब को तोड़ेगा, नए glucose को बनवाएगा, साथ में हमारे heart पे, kidney पे उन पे भी काम करेगा, थोड़ा बहुत RBC बनवा देता है, immune response बनवा देता है, on the other hand, eldosteron, यानि हमारा mineralocorticoid, minerals यानि electrolytes और water उनको control करता है, वो सब चीज़े कहां हो रही थी, excretory system में हो रही थी, osmotic balance, BP, वो सब कल excretion के basis पर ही control हो रहा था, ठीक है, इसके लावा, साथ में कुछ endrogenic steroids भी यह produce करता है, कौन? adrenal cortex, grucocorticoids और mineralocorticoids तो करता है, उसके अलावा, कुछ endrogenic steroids भी produce करता है, endrogenic नाम ही कह रहा है, endrogen, male का जो hormone होता है, तो यह axial hair, pubic hair, facial hairs, puberty के time पे आते हैं न लड़कों में, उनको control करने का भी थोड़ा सा यह काम करता है, इसी के साथ आपका adrenal cortex खतम होता है, अगर adrenal cortex, कम produce हुआ, तो carbohydrate की metabolism गड़ बड़ा जाएगी, क्या होगी, carbohydrate की metabolism गड़ बड़ा जाएगी, इतनी छोटी सी बात आपको समझ में आ गए, अगर carbohydrate की चीज़ें गड़ बड़ा गए, आपको खाना नहीं मिल रहा, क्या हो जाओगे, वीक हो जाओगे, फटीख होगी, बिना बात, अल्रेडी जिन्देगी में इतना दुख है, एक और दुख एड हो गया, उसे हम कहते हैं, एडीसंस डीजीज, क्या कहते हैं, एडीसंस डीजीज, छीख है, बस कर दो मैम, यार मैं शौक से थोड़ी पढ़ा रही है, मैं तो छोड़के चली जाती हूँ, मेरा क्या रहा है, मिरको भी लेना रेस्ट, I also want to go tomorrow, I didn't even pack my bag, मैं तो छोड़के चली जाती हूँ, क्या बात कर दे हो, मैं खुद के लिए थोड़ी पढ़ा रही हूँ, छोटा सा चैप्टर और बचा हुआ है, दस मिनोट और लगेंगी, अपने लिए तु नहीं पढ़ा रही है, आप अगर इतना भी नहीं कर पा रहे हो, एग्जाम से बीस दिन पहले बैठके, तो कैसे हो इंग को अजी, अच्छा, बचा क्या? एड्रीनल मेडूला, एड्रीनल मेडूला, दो हॉर्मोन्स करता है, आपने बहुत सुना होगा, एड्रीनलिन, नाम ही बोल रहा है, एड्रीनल मेडूला, एड्रीनलन, नारेड्रीनलिन, या फिर इसी को आप एपीनेफरिन Cars and Non-Epin traffỉ adjust ring line एक नवीडन चाहित कहते हैं da마न को आपने सुना होगा तो एड्रेनलिन नौर इड्रेनलिन ईपीनेफरेन नौर इपीनेफरेन और इनहें क्युते कॉलम माइस के नाम से भी जाना जाता है जैता है आ दोब्राइट Jackie में कोई भी एमरिजन्सिवी अच्रोग सैंसिए धैंने के लिए भाग सब्सक्राइब्स है क्या है ग्लूकोज ही ग्लूकोज है तो आपको जैसे ही फ्लाइट या फ्लाइट करना होगा आपको फटा फट से ग्लाइकोजन को तुडवाना पड़ेगा तो यह क्या करते हैं हमारी क्याट देखा ना ऐसे भागती है जोर से तो क्याटे कॉलमाइन्स ग्लाइकोजन को तुडवाते हैं बलड में ग्लूकोज का कंसेंट्रेशन इंक्रीज कराते हैं साथ में लिपिड को भी तुडवाते हैं उनको भी ग्लूकोज बनाने के लिए कहते हैं साथ में प्रोटीन भ महां से भागें और यह क्या करते हैं एकदम कर लो आपके पीछे कुटा लगया कुटा लगते ही आपकी हार्ट बीट ते जो जाएगी आपका दिल जो है वो धक्र-दक-दक-दक दढ़केगा तो हमारे पास यह हॉर्मॉन हार्ट बीट बढ़वाते हैं हाट की और टेक्स, एड्रीनल मेडूला, एड्रीनल ग्लांड हतम होता है टेस्टिस ओवरी हम यहां नहीं करेंगे लास्ट अपने पास बचा हाट के, किडनी के, जी आई सिस्टम के जो मैंने कहा वहां पर भी हॉर्मॉन बनते हैं उनकी बात कर लेते हैं ठीक है तो जैसा कि आपक कि प्रोडक्शन कराते हैं, जैसे कि कल मैंने आपको हाट में पढ़ाया था, ANF, Atrial Neutritic Factor, जो BP को कंट्रोल कर रहा था, याद है मैंने बोला था, वैसो डाइलेशन करेगा, BP कंट्रोल करेगा, है ना, खतम बात, हाट बनवाता है, ANF, अरे कल बताया था कि नहीं बताया थ यार, हाँ ना बोलो यार, कल सारा बता दिया यार, ठीक है, ओके, इसके बाद दूसरा अपने पास आता है, दूसरा क्या आता है, किड़नी के JG Cells, किड़नी के जकस्टा ग्लॉमिरल सेल, उनका दूसरा काम जो था, वो तो हमने एक्सक्रीशन में पढ़ लिया, उसके अला एक लास्ट बचा, GI सिस्टम का अपने पास हर्मोन्स, इनको आप बहुत डीटेल में, जब फर्स्ट एर में आप MBBS में आओगे, फिजियालोजी के अंदर पढ़ोगे, लेकिन अभी आपस इतना जानू कि चार मेजर पेप्टाइड हर्मोन्स होते हैं, कौन-कौन से, एक ह तो स्टमक से गेस्ट्रिन, गेस्ट्रिन का ही दूसरा उल्टा, गेस्ट्रिक इनहीबिटरी पेप्टाइड, ची क्या, उसकी गेस्ट्रिन ने कराई सेक्रीशन, सेक्रीटिन, तो गेस्ट्रिन ने कराई सेक्रीशन, इसने कराई इनहीबिशन, तो तीन हर्मोन के नाम तो त שמן सेइंट 10 सेज़ेचन और इसने करा निइन हिविशन तो गस्ट्रिन सेचरिटन गेस्ट्रीक इन हिबिट्री पेप्टाइड ज़्या ओर लास्ट एक बचा कोलें Cystokinin CCK ठीक है तो gastrin क्या करता है gastric glands पर काम करता है gastric glands क्या करते है हमारी स्टमक में क्या करते है Pepsi Nogen बनवाते है Hydrochloric Acid बनवाते है HCL तभी तो acidic है हमारी स्टमक Secretin क्या करेगा अब आप ऐसे देखिए अगर आपने Human Physiology जानते हूं आप कुछ इस तरीके से आप लोगों की स्टमक होती है हमारे पास क्या होता है इस तरीके से ऐसे अपना एक ऐसा होता है अपना पैंक्लियास इधर होता है अपना लिवर लिवर के नीचे ऐसे होता है गॉल ब्लेड है ठीक है कुछ इस तरीके से सारा सिस्टम होता तो अब आप इसको यह लोकेशन थोड़ी डिफरेंट है बस मैं याद करने के लिए बता रहे हूं तो एक तो यहां पर गेस्ट्रिन ने इसके उपर काम करा और पेट का ही काम करा लिया एक्सियल निकल वा लिया पेपसी नोजन निकल वा लिया दूसरा पास वाला सेकरेटन पेंक्रियाज से सेकरीशन करवाता है अब एंडोक्राइन तो हमने पढ़ ली ग्लुकागन और वो तो हमने पढ़ लिया यह पार्ट एक्जोक्राइन पेंक्रियाज से सेकरीशन करवाता है और पाणी का बाई कर्बोनेट ऐनस का उनका सेक्रिशन कर आता है कि उसके बाद पास में गौल ब्लेडर भी है और गौल ब्लेडर के लिए हम वर्ड भी यूज करते हैं जैसे कॉलेस स्टाइटिस हम वर्ड यूज करते है जब साल ब्रेडर में क्या होता है बाइल जूस टोड होता है जो अपने किस ने बनाया था लिवर ने बनाया था similarly एक्जोक्राइन पैंक्रियास पर काम करता है पैंक्रियाटिक सेक्रीशन भी कराता है last but not the least is the gastric inhibitory peptide यह inhibition कराने का काम करेगा simple सी बात हो गई ठेक है तो बहुत सारे और non endocrine tissues भी होते हैं जो hormones release करते हैं जो हमारी body के normal growth में उनमें help करते हैं तो उन्हें हम growth factors के नाम से जानती हैं तो जितना भी हमने main chapter अपने पास यहाँ पर पढ़ा उसके अलावा ये भी अलग hormones हमको देखने को मिलते हैं लास्ट टॉपिक अपने पास बचता है बटा mechanism of hormone action अब आपने cell वाला chapter जो है वो पढ़ रखा है है ना आपको पता है कि हमारा जो cell wall अपने पास यहाँ पर पूती है वो कुछ चीजों को अपने अंदर से जाने के लिए अलाव करती है कुछ को अपने अंदर से जाने के लिए अलाव नहीं करती है इतनी छूटी सी बात आप सभी को पता है ठीक है किनको proteins को वो अंदर जाने के लिए अलाव नहीं करती है और अपना जो लिपिड्स होगा, यानि अपने जो फैट्स होगे एक तरीके से, उनको अपने अंदर जाने के लिए अलाव करतेगी तो दो सिस्टम में आपको यहां पर पढ़ाती हूँ, एक हमारे पास यहां पर क्या हुआ, हमारे पास एक हॉर्मोन आया, जिसका नाम है FSH, यह हॉर्मोन एक तरीके से प्रोटीन मालो आप, प्रोटीन है, चीक है, पेप्टाइड हॉर्मोन है, प्रोटीन से बना है, अब यह आया, आकर बोला knock knock, I want to go inside, और मैं इस cell को कहना चाहता हूँ कुछ signal देना चाहता हूँ कुछ message देना चाहता हूँ हॉर्मोन क्या करके आया है, कुछ नहीं करके आया, message लेकर आया है चीक, FSH बोला मैं इसको message देना चाहता हूँ सुना बिल्कुल, छोटी सी बात है, खतम होगया चाप्टर, बस, दो मिनट और लगेगी FSH बोला, मैं एक छोटा सा message लेकर आया हूँ, देना चाहता हूँ, मालो ovary के पास आया, FSH तो ovary के उपर ही काम करता है, तो ये ovary की cell membrane थी ovary की cell membrane बोली sorry brother, but I cannot allow you inside, because आप fat, lipid से नहीं बने, आप protein से बने हो उसने का हाँ, तो कोई तो ऐसा बंदा होगा, जो मेरी भी सुन ले बात उसने का हाँ, मेरे उपर present है कुछ receptor आप अपना message उन receptors को दे दीजे, वो आपका message अंदर पास करेंगे फिर वो अंदर आपका message पहुचा देंगे, तो receptor से ये जाकर bind करते हैं जिससे क्या होता है response यहाँ पर आता है और हमारे पास एक secondary messenger, क्या होता है generate होता है जैसे की cyclic AMP जैसे की, ये messenger के नाम है, ये बस आप रट लो messenger के नाम, जैसे तुम्हारा नाम सीता, गीता, बबीता, ऐसे ही cyclic AMP, IP3 calcium, ये एक secondary messenger है जो तुम्हारा message अंदर रानी साहिबा तक पहुचाएंगे वो लेकर गए message, उन्होंने आपका message पहुचाया आप थे कौन? आप थे primary messenger आपको direct अंदर नहीं जाने दिया, बदले में आपका response secondary receptor लेकर गया वो जाकर आपकी ovary को उछने बोला कि आपके लिए message आया है please आप grow कर दीजिए आपके लिए message आया है please आप grow कीजिए तो यहाँ पर बदले में एक physiological response बन कर आ जाएगा और ovary क्या कर जाएगी, grow कर जाएगी ठीक है इस तरीके से हमारे पास यह system काम करता है on the other hand दूसरा एक hormone आया estrogen यह hormone हमारे पास एक steroid hormone है यहाँ पर यह मेरा था uterus uterus की cell membrane है मैंने एक uterus का cell उठाया यह estrogen आया एक message लेकर हमने कहा या या व्रो, come on जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अंदर जाओ, गया अंदर message लेकर message लेकर पहुचा direct कहाँ पर, nucleus के पास nucleus को बोला, चल फड़ावट नया जीनोम बनवा नया RNA बनवा, प्रोटीन बनवा और grow कर जा तो यहाँ पर, यह direct nucleus को जाकर message पहुचाता है वहाँ पर एक hormone receptor complex बनता है nucleus, directly genome, mRNA, प्रोटीन जो हम molecular chapter के अंदर पढ़ेंगे physiological response बना देता है, tissue का growth करवाना था, differentiation करवाना था, जो करवाना था वो अपने पास हो जाता है तो दो तरीके से चीजें काम करती हैं एक जिसमें directly हम message अंदर पहुचा सकें एक जिसमें हम directly message अंदर तक ना पहुचा सकें तो कुछ hormones हमारे पास steroid वाले होते हैं यानि steroid कहते हैं एक तरीके से fat की रूप में आप imagine कर लीजिए तो जैसे की हमारे पास क्या हो गया कॉर्टी सॉल अभी आपने पढ़ लिया सॉल यानि अपना glucose glucose सा कॉर्टी सॉल है ना इसी तरीके से हमारे पास testosterone इसी तरीके से estradiol इसी तरीके से progesterone तो टिरोन टिरोन ओल ओल ये कौन होते है steroids होते है इसके अलावा एक type के hormones होते है idothyronin वो तो तुमको पता है thyroid hormones ही होते है उनके अलावा तो कौन ही होगा एक तीसरे तरीके के hormones होते है amino acid के derivatives तो epinephrine आपने पढ़ा है that is an amino acid derivative इसके अलावा जितने भी hormones बने या तो वो peptide है या फिर वो polypeptide है या फिर वो protein hormones है वो आप याद मत करना ये तीनों याद कर लो automatically जितने भी hormones बचे insulin, glukagen, hypothalamus के जितने भी hormones थे pituitory के जितने भी hormones थे वो सारे के सारे peptide, polypeptide या फिर protein ही होते है clear clear इसी के साथ आपका human physiology खतम होता है I hope you like the session अभी ये खतम होने के बाद आपकी कल की छुटी रहेगी आप अपने दूसरे subject को time दीजे अपने बाबू को शोना को time नहीं देना दूसरे subject को time देना है चिक है कल बायो भी पढ़नी है पूरी human physiology आपको revise करनी है हम 12 तारीक को इसी channel पर वापस मिलेंगे plant physiology के साथ 13 तारीक को इसी channel पर फिर से मिलेंगे morphology वाली unit के साथ उसके बाद रखेंगे हम दो दिन की छुटी 14 और 15 तारीक ये हमारा schedule रहेगा आप जाकी revise करेंगे ठिक है मैं अब इस video को खतम करने जा रही हूँ अगर आपको मेरी तरफ से पिछले दो दिन में मैंने human physiology में जितना effort लगाया मैंने लगातार 10 गंटे पढ़ाया है 5 गंटे कल 5 गंटे आज अगर आपको जरा भी थोड़ा सा effort जो है वो पसंद आया आपको लगा की session में दम था तो एक छोटी से request है जाते टाइम एक छोटा सा comment छोड़ जाना मेरे इस session को end करने के बादी ठीक है यार चल्ड थांक्यू सो मच एवर्वन बबाई टेक क्यर एक छोटा सा comment मतलम मेरको ना वो कमेंट के सारे में को बाद अच्छा लगता है तो बहुनस्ट I love to read comments whenever I sleep so I want to actually like you know sleep with those comments की मिरको रात को सोते टाइम ऐसे लगना चाहिए कि यार चलो आज मैंने कुछ किया तो बहुनस्ट I want to sleep with those comments की थी का आज मैंने कुछ हल्क किया मेरी वज़े से सुसाइटी में कुछ भी चेंज आया at least कोई चेंज तो आया ठीक है तो if possible अगर आपको वो आया हो तो मैं session end कर रही हूँ एक चोटा सा comment चोटा जो जाना thank you so much everyone बाकी इस वीडियो के description में telegram का link है जोइन कर लेना सब DPP बगेरा के लिए बाबाई